अभी तक जितनी बात हुई तो हम स्वयं से लेकर संपूर्ण अस्तित्व को समझने का प्रयास कर रहे हैं। और ये भी अपने ध्यान में आया है कि शिक्षा की मूल वस्तु तो यही है, समझना। और पूरी धरती पे देखें तो मानव ही एकमात्र ऐसी इकाई है जो अपनी शरीर यात्रा का एक बड़ा हिस्सा शिक्षा को लेने में लगाता है। और शिक्षा से इतनी उपलब्धि तो कम से कम हो जाए कि हम इस बात से आश्वस्त हो पाए कि शिक्षा को पूरा करने के बाद हम सुखपूर्वक जी पाएँगे, समृद्धिपूर्वक जी पाएँगे, परिवार में संबंध ठीक हो पाएँगे, समाज की व्यवस्था में हम भागीदार हो पाएँगे। यह अपेक्षा तो हमारी बनी ही रही है। भूलवश कई बार हम लोगों ने शिक्षा में जिस चीज़ को मुख्य वस्तु बना दिया, उस सुविधा को बना दिया। तो सुविधा को लेकर ही हम पढ़ते पढ़ाते रहे, तकनीकी की बात करते रहे, सुविधाओं को लेकर ही प्रबंधन की बात करते रहे। परंतु मूल में जो पढ़ने पढ़ाने वाला है, जो जीने वाला है मनुष्य, उस पर हमारा ध्यान जितना देना ज़रूरी था, उतना नहीं गया। ऐसा नहीं कहूँगा कि बिल्कुल ध्यान नहीं गया, ध्यान गया है। परंतु जिस रूप में ध्यान जाना था, जिस विस्तार में और गहराई में ध्यान जाना था, उतना ध्यान हम लोग नहीं दे पाए। तो अब एक अच्छा अवसर मिला है कि हम शिक्षा में इस वस्तु को समावेशित कर पा रहे हैं। तो अभी पिछले सत्र तक जितनी बात हुई, हम लोगों ने स्वयं से लेकर प्रकृति तक की व्यवस्था की बात की। अब आगे बढ़ के हम लोग अस्तित्व की व्यवस्था की बात करेंगे। तो ये अपने को नहीं, अभी पिछले स्लाइड पर रहने दीजिए। तो ये तो हमको दिखता है कि हम सबकी मूल चाहना तो यही है कि हम सुखी हों, समृद्ध हों और उसमें निरंतरता हो। सुख का मतलब भी क्या है कि मैं जिस स्थिति में बने रहना चाहता हूँ, ठीक है ना, उसकी कॉन्टिन्यूटी हो जाए, वो बना रहे। तो मैं अपने आप में कैसी स्थिति में बने रहना चाहता हूँ, ये एक्सप्लोर करने का मुद्दा है। उसको एक नाम दिया हारमोनी, सामंजस्य, संगीत। मैं अपने आप में संगीत में बने रहना चाहता हूँ। तो इस वर्कशॉप में आप आएँगे कि एक तरफ़ से तो आपको कुछ प्रस्ताव मिल रहे हैं, जिसमें कुछ शब्द हैं, भाषा है, परिभाषा है, उसका विस्तार है, परंतु दूसरे एंड पे उस शब्द के अर्थ को आपको स्वयं में ही देखना है। तो जितने भी शब्द प्रयोग किए जा रहे हैं, उनका आशय इतना ही है कि उसका अर्थ हमको ठीक ठीक इंगित हो जाए। तो सुख कोई नया शब्द नहीं है, समृद्धि कोई नया शब्द नहीं है, परंतु ऐसा हो सकता है कि इस वर्कशॉप में अटेंड करते हुए आपको सुख शब्द का एक नया अर्थ मिला हो, समृद्धि शब्द का एक नया अर्थ मिला हो। और चाहना तो हम सबकी रही ही है, परंतु सुख क्या है ये बात हमको और ठीक से देखने की ज़रूरत हो सकती है, समृद्धि क्या है इसको भी और ठीक से देखने की ज़रूरत हो सकती है, और निरंतरता चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं ये भी देखने की बात है। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि क्या इस बात को आप सभी अभी तक जितनी चर्चा हुई उससे आप देख पाए हैं क्या कि आप सुख की निरंतरता चाहते हैं, उसमें एक क्षण का भी रुकावट नहीं चाहते हैं? इसको आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। जी रश्मि जी कह रही हैं हाँ देखना चाहते हैं, है ना, ऐसा चाहते हैं। दीप्ति जी कह रही हैं, कई बार हम बहुत तरह की मान्यताएँ बना लेते हैं कि सुख दुख नदी के दो किनारे हैं, सुख होगा तो दुख होगा ही, दुख होगा तो सुख होगा ही, कि नहीं। हम ऐसा मानते हैं कि जीना है तो दुख तो लगा ही रहेगा, परंतु चाहना तो हम सबकी निरंतर सुख ही है। अगर एक बार ये स्पष्ट रूप से दिख जाए तो फिर हम अपने हर कार्यक्रम का मूल्यांकन करेंगे कि क्या ये निरंतर सुख में भागीदार हो सकता है। तो आपको दिखाई देगा बारीकी से कि अभी तक हम जिन वस्तुओं से सुख को जोड़े रहे तो हम बाहर से कुछ पाकर सुखी होने में लगे रहे, या तो सुविधा से कोई संवेदना हमको प्रिय संवेदना मिल जाए जिससे हम सुखी हो जाएँ, या दूसरे से हमें कोई प्रिय भाव मिल जाए उससे हम सुखी हो जाएँ। और इस तरह से अगर हम देखें तो हम सुख के लिए बाहर क्यों निर्भर रहे ना। परंतु यदि हम को ये दिख जाए कि सुख मेरा स्वभाव है, कोई बाहर से मिलने वाला प्रभाव नहीं, और स्वभाव का मतलब क्या हुआ, मेरी सहज स्वीकृति है, तो हम अपनी सहज स्वीकृति का ठीक से अध्ययन कर पाते हैं। और जितना जितना सहज स्वीकृति का अध्ययन करते हैं उतना उतना हमारा जीने के हर आयाम में ध्यान जाता है। तो ये बात अपने को एक दिख सकती है कि संगीत यानी व्यवस्था में जीना ही सुख है। और ये भी दिख सकता है जब हम अपनी सहज स्वीकृति का अध्ययन करते हैं कि जीने का जो पूरा फैलाव है, तो मानव के स्तर पे जीते हैं, परिवार के स्तर पे जीते हैं, समाज के स्तर पे जीते हैं, प्रकृति और अस्तित्व के स्तर पे जीते हैं। अब इनमें से हर एक स्तर पर मैं व्यवस्था में संगीत में जीना चाहता हूँ। और इस चीज को पूरा कैसे करेंगे तो उसके लिए एक विधि बताई गई कि जो भी बात यहाँ से कही जा रही है वो एक प्रस्ताव के रूप में है, और उसमें एक काम है अपने आप में जांच के देखना, और जांच के देखने के क्रम में सहज स्वीकृति पे ध्यान देना। और आप लोग इस काम को करते रहे होंगे। बहुत जितना मुझे फीडबैक मिला इस वर्कशॉप के बारे में, तो सब लोग काफी ध्यान से पूरी बात को सुन पा रहे हैं और इस पर ध्यान भी दे रहे हैं, जांच भी रहे हैं। साथ ही साथ जी कर देखना, ये जी कर देखने वाला भाग भी महत्व, बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे आपके <clears throat> साथ विश्वास के भाव पे चर्चा हुई, तो ऐसा हो सकता है कि आप मान लें कि हाँ मुझे दिखता है कि दूसरे की चाहना ठीक है। एक डेढ़ घंटे की चर्चा में आपको ऐसा लग सकता है कि हाँ मुझे स्पष्ट हो गया कि दूसरे की चाहना ठीक है। अब आप जीने गए और किसी व्यक्ति के साथ किसी परिस्थिति में आप रिएक्टिव हो गए, आवेश में आ गए, इसका मतलब कि आपने सिर्फ मान लिया था, जाना नहीं था। तो जीते हुए हमको रिफ्लेक्शन मिलता है कि क्या मैं परिवार में, संबंधों में जीते हुए स्वयं में सुखी रह पाता हूँ और दूसरे के सुख में भागीदार हो पाता हूँ हर क्षण। क्या बाहर के लोगों के साथ ही मैं सुख में भागीदार हो पाता हूँ, वो भी हर क्षण। वैसे प्रकृति के साथ जीते हुए <clears throat> क्या मुझे हर बार अपनी आवश्यकता स्पष्ट रहती है और प्रकृति को भी मैं समृद्ध कर पाता हूँ हर बार। ये हम अपने आप में एक वैलिडेट करते हैं, परखते हैं। तो ये एक कार्यक्रम है जिससे हम आगे बढ़ते हुए चीजों को देखते जाते हैं, समझते जाते हैं। कुछ हैंड्स रेज्ड हैं, उनका मैं प्रश्न लेता हूँ। तो इस सत्र में अभी थोड़ा संक्षेप में जितनी बात अभी तक हुई उसको भी रखेंगे और आगे भी बात को लेके चलेंगे। जी मनु दीक्षित जी।
नमस्ते भैया।
जी नमस्ते।
मैं डॉक्टर दीपा रस्तोगी अशोकनगर से।
जी।
अ, मेरा इसी संदर्भ में प्रश्न ये है कि जो आप बता रहे हैं बहुत ही उपयोगी और सुंदर विषय वस्तु है। अ, मेरा प्रश्न ये है कि जो व्यक्ति स्वभावतः प्रसन्नचित होता है वो तो हर स्थिति में खुद को आनंदित रखता है क्योंकि उसका स्वभाव होता है ये, लेकिन बहुत सारे लोगों का ये स्वभाव नहीं होता या फिर बचपन से उनका जो परिवेश या पर्यावरण वातावरण रहता है वो अलग-अलग तरह का रहता है, खेत भरा, निराशा, अवसाद या बहुत बर्डनसम, बहुत उनको तनाव रहता है। या जैसे लड़कियों का तो जीवन ही होता है, उनको शुरू से ही अ, काम करवाया जाता है, उनको एक पूरा टाइम टेबल दिया जाता है कि अब ये करो तो अब ये करो। उनकी आप देखेंगे कि हम महिलाओं का जीवन चक्र हमेशा पुरुष पर आधारित होता है। तो ऐसे में स्वभावतः आनंद कैसे उत्पाद उत्पादित करें कि जब हम यदि किसी का किसी बच्चे से हम शिक्षिका हैं तो अगर बच्चों का मूल स्वभाव नहीं है आनंदित रहना, तो उनको फिर आनंदित कैसे बनाए रखें कि उनका स्वभाव बन जाए, वो बहुत अधिक एब्सॉर्ब कर ले, उसको सीख लें, समझ लें, अपने स्वभाव में शामिल कर लें उसको।
जी, तो यहाँ मैं क्लैरिफाई कर दूं थोड़ा सा कि <clears throat> स्वभाव का मतलब है स्वयं में स्वीकृत भाव। तो जब स्वभाव कह रहे हैं तो उसका आशय जो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ उसका आशय तो सहज स्वीकृति है।
हाँ जी। हाँ जी।
दूसरी एक जो चीज उसका जुड़ी रहती है कई बार, जिसको हम कई बार उस अर्थ में प्रयोग करते हैं स्वभाव शब्द का, वो एक अभ्यास होता है कि अभ्यास किस प्रकार का है। अभ्यास कोई देखें तो कंडीशनिंग भी कह रहे हैं, तो कंडीशनिंग कई प्रकार की हो सकती है, अभ्यास कई प्रकार के हो सकते हैं। तो हो सकता है कि कोई किसी भी परिस्थिति में समस्याओं को देखने के लिए अभ्यस्त है, कोई किसी परिस्थिति में समाधान को देखने के लिए अभ्यस्त है, कोई किसी परिस्थिति में संबंध को देखने के लिए अभ्यस्त है, कोई किसी परिस्थिति में विरोध को देखने के लिए अभ्यस्त है। तो अभ्यास अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। तो मेरा कहना उसमें यह है कि स्वभाव तो हर मनुष्य का ठीक है, स्वभाव में कोई कमी नहीं है, क्योंकि सहज स्वीकृति हर मानव की ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
हर मनुष्य सुखी होना चाहता है, सुखी करना चाहता है, सही जीना चाहता है। परंतु जैसा हमको वातावरण मिला, जैसा परिवार में संस्कार मिला, जैसी हमको शिक्षा मिली, उसके आधार पर हम सबका जीना अलग अलग है।
हाँ जी।
ठीक है ना। तो मजे की बात यह है कि जब सबकी सहज स्वीकृति ठीक है तो हम तो सिर्फ इतना ही काम कर रहे हैं कि सहज स्वीकृति को ध्यान दिला दें। तो जैसे ही हम उस पर ध्यान देना शुरू करते हैं, हम जहां भी खड़े हैं, हम सहज स्वीकृति के अलोंग जी रहे हो या सहज स्वीकृति से बिल्कुल विपरीत जी रहे हो, ठीक है ना, हमारा ध्यान जाने लगता है।
जी।
और जितना जितना हमको ध्यान जाता है उतना उतना हमारे में सुख बढ़ने लगता है, उतना उतना हम अपने स्वभाव के अनुरूप जीने लगते हैं।
जी, जी, जी।
ठीक है, तो कंडीशनिंग चाहे जैसी भी हो, और इसमें ऐसा कोई विशेष नहीं है कि किसी जेंडर के साथ ही ऐसा हुआ हो, जी ना, कि किसी व्यक्ति विशेष के साथ हुआ हो, ये तो कॉमन सा हो सकता है। एक ही परिवार में हो सकता है कि कोई एक व्यक्ति ज्यादातर समय आराम में रहता है, कोई व्यक्ति ज्यादातर समय परेशान रहता है। तो हम सबका अपना अपना एक संस्कार है, ठीक है ना, और हमको अपने संस्कार में परिमार्जन की जरूरत है, और संस्कार में परिमार्जन के लिए इस जांच परख की जरूरत है।
हाँ जी।
हाँ जी।
ठीक है ये?
हाँ जी, मैं काफी हद तक संतुष्ट हूँ आपके उत्तर से। मुझे आपसे ये पता चला कि ये एक अभ्यास का विषय है।
जी, ये स्वभाव नहीं है, ये स्वभाव नहीं है।
बच्चों के लिए भी। हाँ जी। स्वभाव नहीं है, इसको अभ्यास में लाना है।
नहीं, मैं फिर कोई और बात कर रहा था। अभ्यासतः हम लोग कई प्रकार से जी रहे हैं, ठीक है ना?
हाँ जी।
स्वभाव हम सबका ठीक है, तो हमको इसको जाँच परख करना है।
हाँ जी।
एक बार जाँच परख हमारे अंदर पूरी हो जाएगी तो हमारा जीना उसका अनुरूप हो ही जाएगा, स्वभाव का अनुरूप हो ही जाएगा। जब हम कहते हैं कि अभ्यास में लाना है, फिर ऐसा लगता है कि जाँच परख छूट जाता है और हम एक नई तरह की कंडीशनिंग शुरू कर देते हैं, तो उसको बिल्कुल नहीं करना है। हमको कोई नई तरह से कंडीशनिंग नहीं करनी है, नए तरीके से हमको अपने आप को मानने के लिए बाध्य नहीं करना है, परंतु सिर्फ इतना करना है कि सही की ओर ध्यान देना है।
हाँ जी। अ, भैया वो तो आप बिल्कुल सही बता रहे हैं कि सही की तरफ ध्यान देना है, लेकिन जैसे जो प्रैक्टिकली लाइफ होती है, जो रोज का जीवन है, उसमें अनेक लोगों की अप- अपेक्षाएँ हमसे जुड़ी हैं, अनेक लोगों से हमारी अपेक्षाएँ जुड़ी हैं। तो अ, जैसे रोज हम वस्त्र बदलते हैं, इसी तरह से रो और उस पर धब्बा लगता है, इसी तरह से मन पर, आत्मा पर रोज एक नया बोझ, एक नई बात आ जाती है। कभी कभी पूरा दिन प्रसन्नचित रहते हैं, लेकिन कभी कभी किसी की अपेक्षाएँ हम पूरी नहीं कर पाए, वो हमसे नाराज या अ, अनबोला हो गया, तरह तरह की ऐसी समस्याएँ आती हैं। तो उसको इस अ, सुख को आनंदित करते हुए उससे कैसे बचें? क्योंकि वो तो हमसे मान नहीं रहा है हमारी बातों को, हमारी सफाई, हमारी हमारा पक्ष कुछ भी नहीं। और कई बार हमारी गलती होती है, कई बार नहीं भी होती।
जी, अगर हम आपके वाक्य को ठीक से देखें तो उसमें ये आशय जा रहा है कि मेरे दुख के लिए दूसरा जिम्मेदार है।
हाँ जी।
ठीक, यहाँ जो बात कही जा रही है कि ऐसा नहीं है। मेरी अपनी जो प्री कंडीशनिंग्स हैं या सेंसेशन पर डिपेंडेंस है, यानी जो संवेदनाओं पर निर्भरता है या मान्यताओं के साथ हमने सुख को जोड़ा हुआ है, वो बेसिक समस्या है।
हाँ जी।
दूसरा मेरे दुख के लिए जिम्मेदार नहीं है, मेरा दुख मेरे ही निर्णयों से हो रहा है।
अच्छा।
तो ऐसा नहीं कि कोई दूसरा व्यक्ति हमारे साथ व्यवहार करता है हम दुखी हो जाते हैं। जब कोई हमारे साथ कोई व्यवहार करता है, उसके व्यवहार को मैं अपने अंदर एक अर्थ देता हूँ, जैसे है ना, वो अर्थ मैं या तो अपनी मान्यता के आधार पर देता हूँ या समझ के आधार पर देता हूँ।
हाँ जी। हाँ जी। जी जी जी।
तो ये जो मैंने अर्थ दे दिया दूसरे के व्यवहार को देखकर कि मुझे दुखी करना चाहता है, ये मेरी अयोग्यता है, दूसरे की नहीं।
अच्छा।
ठीक है ना। तो आपको क्रमशः ये दिखाई देगा कि अल्टीमेटली अपने सुख के लिए मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ, दूसरा नहीं।
हाँ जी।
और दुख के लिए भी मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ, दूसरा नहीं। बाहर की परिस्थिति कुछ भी हो, अगर मुझे परिस्थिति समझ में आती है तो मैं आराम में रहूँगा, अगर नहीं समझ में आती है तो मैं परेशान रहूँगा, और मैं जब परेशान होऊँगा तो दूसरे को भी परेशान करूँगा। और यही बात दूसरे के लिए भी लागू होती है।
हाँ। हाँ जी।
तो हमको दिखाई देगा कि खुद मेरा व्यवहार कई बार दूसरों के लिए परेशानियाँ पैदा करता है,
हाँ जी। हाँ जी।
है ना। तो इसका मतलब समस्या भीतर है, बाहर नहीं।
हाँ। अच्छा।
हाँ जी, बहुत बहुत सूक्ष्म तरीके से आपने बताया और बिल्कुल कहना चाहिए विकेंद्रीकरण कर दिया समस्या का, बिल्कुल टारगेट पे हिट किया है आपने। <laughs> Thank you and congratulations for this successful conceptual explanation.
जी वही।
मतलब जो बात इतने दिनों से चार दिन की ट्रेनिंग में जो ही वही बात समझाई जा रही है, लेकिन आपने उस बात को एक कहना चाहिए एक उपसंहार कर दिया उसका और बहुत अच्छा समझाया आपने।
जी बहुत अच्छी बात है, अगर आपने उस पर मतलब ध्यान आपका ठीक से चला गया, बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी, Thank you.
जी। Deepa Rastogi जी कुछ कहना चाह रही हैं?
हाँ जी, मैं ये मैं ही थी।
अच्छा अच्छा, उषा व्यास जी। जी जी
ये उषा जी अपनी बात।
जी।
Thank you.
जी जी कुमार भैया नमस्ते।
जी नमस्ते।
मैं उषा व्यास दमोह से।
जी
भैया मैं तो बहुत मतलब अभी जुड़ी हुई लगातार आप लोगों से और आपको सुनना हर बार एक नए ऐसा लगता है अभी अधूरा जी रही हूँ, पर जीने में मेरे धीरे धीरे आ रहा है भैया।
जी।
जैसे कि मैं अभी यहाँ अभी तुरंत का उदाहरण बता दूं कि यहाँ मकान में काम लगा है, इंस्ट्रक्शन हो रहा है, तो आवाज जो आ रही है, पहले मुझे बहुत इसमें चिढ़ होने लगती थी, परंतु वो भी मुझे अब मधुर लग रही है।
अच्छा।
आ, मतलब <laughs> और जैसे कि मैं पढ़ाती हूँ कक्षा में, तो सब्जेक्ट के अलावा जब बात सब्जेक्ट की पूरी हो जाती है तो मैं मेरा मतलब मेरे अंदर ये चीजें इतनी आ गई हैं कि मैं इन बातों पे कब मैं उनसे इस तरह की बातें करने लगती हूँ कि निरंतर सुख समृद्धि पर बातें करने लगती हूँ, सहज स्वीकृति पर बातें करने लगती हूँ, तो बच्चे इतने इंटरेस्ट के साथ सुनते हैं कि, और जब मैं जाने लगती हूँ तो thank you बोलते हैं और कहते हैं मैडम जो भी पीरियड खाली हो आप फिर से आना। तो मैं समझती हूँ कि बच्चे इस इन चीज़ों को बहुत जल्दी लाएंगे अपने जीवन में। और मुझे बहुत ज़्यादा ये, जैसे कोई ज़्यादा भौतिक सुख सुविधाएं इकट्ठी करता है तो मैं मतलब मैं रोक नहीं पाती हूँ उनको, बट मुझे अंदर से कष्ट होता है। जैसे बहुत सारा किसी के यहाँ दो दो तीन तीन गाड़ियां खड़ी हैं तो मुझे मतलब मेरा उसमें कोई नहीं है रोल, लेकिन मैं मुझे कष्ट होता है उन कि इनको कैसे मना यानी कैसे समझाएं इनको। तो ये मतलब मुझे अपना दिखने लगा है। <laughs> बस मुझे यही कहना था।
जी जी
राज्य आनंद संस्थान की वजह से आप लोगों से जुड़ पाए हैं, तो हम आप लोगों को और राज्य आनंद संस्थान को बहुत बहुत आभारी हैं और कृतज्ञ हैं कि हम अपने जीवन को एक नई दृष्टि दे पा रहे हैं। Thank you भैया।
जी। तो हम लोग कंटेंट को थोड़ा आगे लेके चलते हैं, कुछ और भी हैंड्स रेज्ड हैं, हम लोग को रिस्पॉन्ड करते हैं।
हाँ जी जी भैया, कंटेंट को आगे बढ़ा लेते हैं अभी अगर चाहें आप तो।
जी जी। तो हम लोग अस्तित्व व्यवस्था पे बात करने वाले हैं, तो थोड़ा सा ये बताएं, अभी रोक लेते हैं भैया, थोड़ा ये बताएं कि जैसे हमने प्रकृति तक बात कर ली तो उसमें अभी क्या चर्चा करना शेष रह गया होगा, इस पे अभी तक हमने बात नहीं की है, कुछ अनुमान लगा सकते हैं तो उसको आप लोग चैट बॉक्स में लिख सकते हैं।
कि हमने मानव की बात की, परिवार की बात की, समाज की बात की, प्रकृति की जब बात की तो उसमें मिट्टी, हवा, पानी, पेड़, पौधे, पशु, पक्षी, इन सब की बात कर ली। अब किस पे बात करना शेष रह गया है? किस पे ध्यान देना शेष रह गया है? जिसको हम अस्तित्व में व्यवस्था पे बात करने वाले हैं। जी। ठीक है, अभी आप उसको, है ना? <laughs> ठीक है, अच्छी बात है, बहुत सारे इसमें बिंदु आ रहे हैं। जी। तो अस्तित्व की हम लोग बात करने वाले हैं। अस्तित्व शब्द को अगर विच्छेद करें तो दो शब्द हैं उसमें अस्थि और त्व। अस्थि का मतलब है, जो कुछ भी है, और त्व का मतलब है व्यवस्था। तो जो कुछ भी है, वो व्यवस्था में है। तो है के साथ होना जुड़ा हुआ है और व्यवस्था के साथ परस्पर पूरकता जुड़ा हुआ है। तो जो कुछ भी है व्यवस्था में है और उसका होना परस्पर पूरक है, एक दूसरे के साथ पूरक है। ये एक प्रस्ताव के रूप में है। अब हम लोग इसको देखते हैं कि क्या है है ना, और किस प्रकार से व्यवस्था बनी हुई है। जी भैया, नेक्स्ट। तो यहाँ पे एक ध्यान में लाने के लिए बात है कि अस्तित्व सहअस्तित्व पूर्वक है। तो जो कुछ भी है वो सहअस्तित्व में है, साथ साथ है, एक दूसरे के लिए पूरक है। क्या है? तो शून्य है और शून्य में इकाइयाँ हैं और इकाइयाँ शून्य में संपृक्त हैं। यहाँ तीन शब्द आ गए, शून्य, इकाई और संपृक्त। तो जो मैं अभी आपसे प्रश्न कर रहा था तो हम लोग शून्य पे बात करने वाले हैं। तो जो भी आपकी तरफ़ से बिंदु आए चैट बॉक्स में, उनमें से हर एक शब्द को समझा जा, जा सकता है। शून्य को अगर हम समझ लें, इकाई को समझ लें और संपृक्तता को समझ लें, तो शून्य जो हर जगह व्याप्त है, तो धरती के बाहर भी है, धरती के भीतर भी है, हमारे शरीर के बाहर भी है, शरीर के भीतर भी है, कमरे के अंदर भी है, कमरे के बाहर भी है, कमरे की दीवार में भी है। तो जी, दीपा जी का प्रश्न शून्य क्या, अभी इसको विस्तार करते हैं। तो शून्य का अर्थ है व्यापक, जो हर जगह फैला हुआ है। इकाई को देखें तो जिसको एक एक रूप में गिना जा सकता है, जैसे मैं एक इकाई हूँ, मेरा शरीर एक इकाई है, मेरा शरीर जो है कई अंगों से बना हुआ है, वो हर अंग एक इकाई है। वो अंग कई सारे टिश्यूज से बना हुआ है, टिश्यूज बहुत सारे सेल्स से बने हुए हैं, सेल्स बहुत सारे अणुओं से बने हुए हैं, अणु बहुत सारे परमाणुओं से बने हुए हैं, ये सब इकाइयां हैं। तो जो सीमित आकार की हैं वो सारी इकाइयां हैं। तो ये मकान एक इकाई है, ठीक है ना, एक कुर्सी, टेबल, कंप्यूटर, मनुष्य, पेड़, पौधे, पशु, पक्षी, ये सब इकाइयां हैं। अब इन सब इकाइयों को देखें तो कहाँ है?
तो शून्य में है। कैसे पता चला? तो देखें तो हमको दो इकाइयों के बीच की दूरी दिखाई देती है। जैसे आपने शरीर को देखें ना तो आपको नाक, आँख, मुँह, इन सब के बीच में दूरी दिखाई देती है। कैसे पता चलता है कि ये नाक है कि आँख है कि मुँह है है ना? इनके बीच में दूरी किस प्रकार है? तो इन सब के बीच में शून्य है। तो शून्य के होने का पता तो हमें लगता है, परंतु कई बार हम उसको अंडरमाइन कर देते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि ये भी कोई देखने की बात है, ये भी कोई समझने की बात है, इसलिए हमारा ध्यान ज़्यादातर समय तो इकाइयों पे रहता है। और उसके साथ हम शून्य के होने को किसी रूप में स्वीकारे रहते हैं, भले ही उसका अध्ययन नहीं करते, उसको समझते नहीं है, उस पर यह ध्यान नहीं देता कि शून्य में इकाई किस प्रकार बनी हुई है। इकाई के बने होने में शून्य है या नहीं है, इन सब बातों पर हमारा ध्यान नहीं जाता। तो यहाँ एक जो बात कही जा रही है कि शून्य में इकाई बनी हुई है और बनी रहते हुए संपृक्त है। संपृक्तता का अर्थ क्या है, इसको अभी समझेंगे। उसी को इंग्लिश में लिखा है units are there which are submerged in space. तो इकाइयाँ हैं, इनका हमको पता चलता है। अब इसको कैसे समझेंगे? तो सबसे पहला काम है कि अपनी ओर ध्यान दें। तो अपनी ओर ध्यान देंगे तो दिखता है कि भाई मैं एक इकाई हूँ, एक मनुष्य हूँ, है ना। और मनुष्य के बारे में बात हुई अभी तक, तो मैं एक चैतन्य इकाई हूँ और शरीर एक जड़ इकाई है, इन दोनों का सहअस्तित्व है। तो मैं कैसे बना हुआ हूँ? पहली बात तो ये कि मैं हूँ या नहीं, इसका अध्ययन हो जाए कि नहीं। तो अभी तो इतनी जो बात हुई उससे इस पर ध्यान काफी ठीक से गया होगा, क्योंकि हम लोग मैं शब्द का प्रयोग तो अक्सर करते रहते हैं कि मैं दुखी हूँ, मैं सुखी हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं खा रहा हूँ, है ना। बहुत सारी चीजों को हम लोग मैं शब्द से जोड़ के कहते हैं, परंतु मैं हूँ क्या, इस पर बहुत स्पष्टता नहीं रहती। और कई बार ऐसा होता है कि जब मैं के बारे में बात करने शुरू करते हैं तो हम बहुत सारे शब्दों को और ले आते हैं जिनको अभी तक हमने हो सकता है जांचा परखा ना हो। जैसे कई बार अभी चैट बॉक्स में आ गया कि आत्मा या इस तरह के शब्द आ जाते हैं, तो एक रहस्य सा बना रहता है। क्योंकि मैं अपने आप के लिए रहस्य बना हुआ हूँ, इसलिए मेरे आसपास की जो चीजें हैं वो सभी रहस्य बनी रहती हैं, क्योंकि जो जानने वाला है वो अपने आप में ही रहस्य में है, वो स्वयं को नहीं जान पा रहा तो बाकी चीजों को कैसे जानेगा। तो अपने आप के लिए हम एक रहस्य बने रहते हैं, इसलिए बाकी सब चीजों के बारे में अनुमान लगाते रहते हैं, ठीक है ना। तो अपने आप को देखना शुरू करें, तो अपने आप को देखेंगे तो पाएँगे कि मैं एक इकाई हूँ। जैसे मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, नोएडा में हूँ, तो मेरा एक सीमित आकार है, तभी मैं नोएडा में हूँ, शरीर भी साथ में है, और जहाँ तक शरीर है, शरीर के साथ मैं भी बना हुआ हूँ। आप एमपी में हैं, अलग अलग स्थान पे हैं, तो आप सभी इकाइयाँ हैं। मेरे और आपके बीच में शून्य है। मैं जिस कंप्यूटर पे देख के बात को रख रहा हूँ, मेरे और इस कंप्यूटर के बीच में भी शून्य है। अब ये शून्य जो है, इसके कोई आकार नहीं है, कोई सीमा नहीं है, ये हर जगह है, ये मेरे चारों तरफ है। और मैं यदि इसकी आकार को ढूँढने जाऊं, इसके सीमा को ढूँढने जाऊं, तो ऐसा कुछ दिखता नहीं है। अगर मैं कहूं कि यहाँ तक शून्य है, उससे आगे शून्य नहीं है, तो ऐसा बनता नहीं है। जैसे मैंने आगे की बात की, वहाँ भी शून्य है। तो जितने भी ग्रह गोल हैं, ये सब शून्य में है। एक एक ग्रह में जो इकाइयाँ हैं, वो शून्य में है। ग्रह के भीतर अगर पृथ्वी का उदाहरण लें, पृथ्वी के भीतर भी शून्य है, पृथ्वी के बाहर भी शून्य है। तो शून्य जो हर जगह व्याप्त है, असीमित है, व्यापक है, उसको शून्य कह रहे हैं, है ना? और ये है कि नहीं, क्या लगता है? अगर मैं आपसे पूछूँ शून्य है कि नहीं, जो इतनी बात मैंने कही उससे क्या लगता है, शून्य है या नहीं है? चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। शून्य है, ठीक है ना? आप भी हैं, आप भी हैं, शून्य भी है, ठीक। तो आप शून्य में किस प्रकार हैं, क्या इसको समझा जा सकता है? आप शून्य में किस प्रकार हैं? जहाँ आप हैं वहाँ शून्य है कि नहीं? तो वहाँ भी है। तो जहाँ शून्य है वहाँ आप भी हैं, है ना? किस प्रकार हैं? तो इसको अभी हम लोग देखते हुए चलते हैं, इसको समझते हुए चलते हैं। तो थोड़ा और ध्यान से देखेंगे तो पाएँगे कि इकाइयाँ हैं। इकाई मतलब जिसको अभी मैंने बताया एक एक के रूप में गिन सकते हैं, और शून्य है। ये शून्य नित्य वर्तमान है। नित्य वर्तमान है मतलब ये था, है और रहेगा, एक बात। दूसरी बात, ये हर जगह व्याप्त है, तो ये आकार में असीमित है और काल में भी असीमित है। ऐसा कोई समय नहीं है जब ये शून्य न था, या ऐसा कोई समय नहीं है जब शून्य नहीं होगा। ऐसा कोई स्थान नहीं है जहाँ शून्य नहीं है। इसलिए इसको नाम दिया नित्य वर्तमान। ये है, था और रहेगा, ठीक है ना। और जो भी इकाइयाँ हैं इसे शून्य में है। किस प्रकार है उसके लिए एक नाम दिया गया है संपृक्त। तो अस्तित्व को देखें तो अस्तित्व सहअस्तित्व है, किस प्रकार है उसको भी अध्ययन करेंगे। इस बीच में कुछ हैंड्स रेज्ड है, एक दो प्रश्न मैं ले लेता हूँ, फिर आगे बात करेंगे। ज्योत्सना सूद जी।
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 मैं ये आपने अभी पूछा था ना हम किस रूप में हैं, तो मैं ये बताना चाह रही थी कि हम शून्य के रूप सॉरी हम इकाई के रूप में हैं।
हम्म हम्म।
शून्य तो है हम लेकिन इकाई के रूप में। नहीं?
नहीं, तो आप शून्य हैं या शून्य में एक इकाई है?
हाँ, शून्य में एक इकाई है ना?
जी, तो हम सभी इकाइयाँ हैं क्योंकि हम सबका एक आकार है, हम सब एक एक रूप में गिने जा सकते हैं, और ये शून्य है जो हर जगह व्याप्त है।
जी।
जी,
जी, जी। क्लियर है।
तो किसी भी इकाई को देखेंगे तो देखेंगे कि वो लिमिटेड साइज का है, है ना, सीमित आकार का है। जैसे शरीर का एक निश्चित आकार है, सीमित आकार है।
ठीक, मेरा भी एक आकार है। ये जितने भी कमरे में सामान दिखाई दे रहे हैं, इन सबका एक सीमित आकार है। कंप्यूटर हो, चेयर हो, सोफा हो, टेबल हो, ये मकान देखें तो एक सीमित आकार का है है ना। ये पेड़ पौधों को मैं देखूँ तो सीमित आकार के हैं, पशुओं को देखता हूँ सीमित आकार के हैं, पक्षियों को देखें तो सीमित आकार के हैं। और जो शून्य है ये ऑल परवेडिंग है, व्यापक है, असीम है, इसका कोई आकार नहीं है, ये निराकार है। और जो भी इकाई है इसी असीम में, व्यापक में बनी हुई है। किसी इकाई को देखें तो उसके साथ दो चीजें दिखाई देती हैं, एक तो ये कि स्वयं में क्रिया है और दूसरा परस्परता में क्रियाशील है। जैसे आप अपने आप को देखिए तो आपको दिखाई देगा कि आप स्वयं में एक क्रिया है। इन बहुत सारी क्रियाओं की जो हमने बात की उसका आप समुच्चय है, इच्छा है, विचार है, आशा है, ये सब क्रियाएँ हैं और उन्हीं के समुच्चय के रूप में आप हैं, एक चैतन्य इकाई के रूप में है। और आप दूसरे मनुष्य के साथ क्रियाशील हैं, आप अपने शरीर के साथ क्रियाशील हैं। तो शरीर के साथ अगर आपने जुड़ाव को देखें तो शरीर से आपको संवेदनाएँ मिल रही हैं और शरीर को आप निर्देश देते हैं, ठीक है ना। तो आप शरीर के साथ क्रियाशील हैं। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मेरी बात को सुन रहे हैं, आप मेरे साथ क्रियाशील हैं। उसके साथ ही जो कुछ भी आपके आसपास हवा, मिट्टी, पानी है, उनके साथ भी आप क्रियाशील हैं। शरीर क्रियाशील है, शरीर के साथ आप क्रियाशील हैं। तो हर इकाई क्रियाशील है। शरीर भी वैसे क्रियाशील है। शरीर को देखें तो इतने सारे अंग प्रत्यंगों से बना हुआ है, सारे अंग प्रत्यंग क्रियाशील हैं। ये सारे अंग प्रत्यंग बहुत सारे टिश्यू से बने हुए हैं, कोशिकाओं से बने हुए हैं, अणु परमाणुओं से बने हुए, सब क्रियाशील हैं। स्वयं में क्रिया है, अन्य के साथ क्रियाशील है। शून्य को देखें तो शून्य क्रिया शून्य, यहाँ कोई क्रिया नहीं है। ये कैसे पता चलेगा कि जहाँ भी क्रिया है वहाँ आपको एक गति दिखाई देगी, कुछ हलचल दिखाई देगी, कुछ घटना बढ़ना दिखाई देगा। जैसे आप अपने आप में कभी उद्वेलित हो जाते हैं, कभी आराम पाते हैं, कभी आपके अंदर कोई विचार बहुत तेज चलने लगता है, कभी विचार धीमे चलने लगता है। तो आपके अंदर क्रियाओं का घटना बढ़ना है ना, तेज गति से चलना, धीमी गति से चलना, सब होता रहता है। वैसे शरीर में भी है, शरीर थक गया तो शिथिल हो जाता है, आप उसे आराम देते हैं। भोजन ले लिया, ऊर्जा आ गई, आप कार्य करने लगते हैं। वैसे ही पेड़ पौधों में है, पशु पक्षियों में है। वैसे इस कंप्यूटर में अगर बिजली चली जाए ये बंद हो जाएगा, काम नहीं कर पाएगा। बिजली आ गई, काम करने लगा। बिजली बहुत तेज वोल्टेज से आ जाए, ये फूक जाएगा, बंद हो जाएगा। तो दिखाई दिया है कि इन क्रियाओं में है ना एक गति बनी रहती है, एक स्थिति भी होती है और क्रियाओं में बढ़ना घटना लगा रहता है। अगर हम क्रिया शून्य को देखें तो ऐसा कुछ भी नहीं है, एक समान बना रहता है, इसमें कोई क्रिया ही नहीं है। इस क्रिया शून्य में हर क्रिया बनी हुई है। इसी क्रिया शून्य में मैं भी बना हुआ हूँ, इसी क्रिया शून्य में मेरा शरीर भी बना हुआ है, आप भी बने हुए, सारी जड़ इकाइयां बनी हुई है। क्रिया शून्य इन सारी क्रियाओं के आधार के रूप में है। इसको और गहराई से अध्ययन करेंगे तो आप पाएँगे कि शून्य के अस्तित्व में ही हर इकाई ऊर्जित है। जैसे शरीर में ऊर्जा है कि नहीं, आप में ऊर्जा है कि नहीं? तो दिखाई देगा है। ये ऊर्जा कैसे बनी हुई है? कोई कह सकता है भाई शरीर को ऊर्जा कहाँ से मिलती है? भोजन से मिलती है, ठीक है। भोजन को ऊर्जा कहाँ से मिलती है? तो पेड़ पौधों से मिलती है। पेड़ पौधों में ऊर्जा कहाँ से मिलती है? तो कोई कह सकता है कि जो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हो रही है उससे मिल रही है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को ऊर्जा कैसे मिल रही है? तो सूरज से मिल रही है। सूरज को ऊर्जा कैसे मिल रही है? तो सूरज के अंदर जो हाइड्रोजन से हीलियम अणु बन रहे हैं उनसे ऊर्जा मिल रही है। फिर आखिर में प्रश्न बनता है कि भाई हाइड्रोजन को ऊर्जा कैसे मिल रही है? तो हम कहेंगे भाई हाइड्रोजन में तो ऊर्जा है। तो क्यों ना यही देख लें कि हर इकाई स्वयं में ऊर्जित है। मेरे शरीर का हर कोशिका, मेरे शरीर का हर परमाणु ऊर्जित है। मैं भी ऊर्जित हूँ, मेरे अंदर भी ऊर्जा है, आपके अंदर भी ऊर्जा है, हमारे शरीर के अंदर ऊर्जा है, और जितनी भी चीजें हमारे आसपास हैं सब में ऊर्जा है। किस प्रकार है? अब अगर आपके अंदर जिज्ञासा और बढ़े तो आप पूछते हैं कि किस प्रकार है, कैसे हर इकाई ऊर्जित है, तो आपको दिखाई देगा कि शून्य के आधार में, शून्य के सहअस्तित्व में हर इकाई ऊर्जित है। वैसे ही देखें कि कोई भी इकाई है वो स्वयं नियंत्रित है, स्वयं व्यवस्थित है। जैसे शरीर स्वयं व्यवस्थित है कि नहीं? आप सुबह नाश्ता किए, पानी पिए, कुछ सामग्री पेट में चला गया और शरीर अपना काम कर रहा है, एक निश्चित विधि से काम कर रहा है। हार्ट अपना काम कर रहा है, लंग्स अपना काम कर रहे हैं, पेट अपना काम कर रहा है, किडनी अपना काम कर रहा है, एक निश्चित विधि से कर रहा है। सोचिए अगर हम सबको अपने शरीर के एक एक कोशिका, एक एक अंग को प्रयासपूर्वक काम करवाना पड़ता है तो कितना मुश्किल काम था। इन सारे अंग प्रत्यंगों को जोड़ के आपस में रखना होता तो ही कितना मुश्किल काम था। पता चला आप किसी मित्र के यहाँ गए, है ना, और आप उनके यहाँ कोई अपना अंग ही भूल आए और आप फोन करके बता रहे हैं कि देखो भाई हमारा किडनी छूट गया है, है ना, जरा भिजवा देना। <laughs> अगर एक लाइटर सेंस में देखें तो, तो आपको दिखाई देता है शरीर अपने आप में व्यवस्थित इकाई है। वैसे आप भी व्यवस्थित हैं। किस प्रकार? इस प्रकार की जैसे ही आपके अंदर कोई अव्यवस्था का भाव विचार आता है, जैसे ही आपके अंदर कोई अव्यवस्था का भाव विचार आता है, आप उद्वेलित हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। और जैसे ही आपके अंदर व्यवस्था का भाव विचार आता है, आप आराम पाते हैं। यही नियंत्रण उपलब्ध है शून्य में बने रहते हुए कि हम जैसे ही अपनी सहज स्वीकृति से हटकर एक विचार भी करते हैं, हम दुखी हो जाते हैं, और जैसे हम सहज स्वीकृति के अनुरूप विचार करते हैं, हमको आराम मिलता है। ये किस प्रकार हो रहा है, ये नेचुरल एक्सेप्टेंस किस प्रकार बना हुआ है, अगर इसको थोड़ा जिज्ञासा के साथ आप पूछें अपने आप में कि नेचुरल एक्सेप्टेंस क्यों है, कैसे है, क्यों मैं संबंध को ही स्वीकारता हूं, मैं विरोध को नहीं स्वीकार पाता, क्यों मैं सुख चाहता हूं, दुख नहीं चाहता, क्यों मैं दूसरे को सुखी करना चाहता हूं, दुखी नहीं करना चाहता, उस क्यों को जब आप अपने आप में पूछेंगे तो और गहराई में देखेंगे तो पता चलेगा कि शून्य के सहअस्तित्व में हम सभी नियंत्रित हैं। हम सहअस्तित्व से अन्यथा कुछ भी भाव विचार करते हैं और हम परेशान होते हैं, और जो भी हमारा भाव विचार सहअस्तित्व के अर्थ में होता है उससे हमें आराम मिलता है। इस प्रकार इसलिए शिक्षा बहुत सहज है, क्योंकि हमारा कुल काम क्या है, ये जो सहअस्तित्व पहले से ही बना हुआ है उसके आधार पर ये जो हर व्यक्ति में सहस्वीकृति बनी हुई है, सिर्फ उस पर ध्यान दिला दें। हम उसके अन्यथा जी कर कभी सुखी हो ही नहीं सकते।
इसलिए अपने आप में बहुत सहज काम है। तो कुल काम इतना ही है कि हमारा ध्यान अपनी सहज स्वीकृति पर चला जाए, बाकी काम मनुष्य खुद ही कर लेगा। हाँ इतना ज़रूर है कि इसमें हम सहयोगी रहते हैं बार बार ध्यान आकर्षण कराने के लिए, व्यवहार में इंगित करने के लिए, परंतु काम आपके अंदर सहज रूप से होता है अगर आपका ध्यान चला जाए। तो कुल काम ध्यान दिलाने का है। एक बार हमारा ध्यान चला जाए, फिर हम अपनी खुदाई खुद शुरू करते हैं। हम खुद ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं कि ऐसा कौन सा विचार मेरे अंदर है जो मुझे सहज रूप से स्वीकार नहीं है, ऐसा कौन सा भाव मेरे अंदर है जो मुझे सहज रूप से स्वीकार नहीं है। अब इतना हम परिश्रम कैसे कर पाते हैं और उसको करके हम आराम पाते हैं, ऐसा किस प्रकार है? इसको अगर हम थोड़ा अप्रिशिएट कर पाए तो हमको दिखाई देगा कि शून्य के अस्तित्व में ही हम नियंत्रित हैं। तो मेरा शरीर भी नियंत्रित है, मैं भी नियंत्रित हूँ, और ये आसपास की इतनी चीजें हैं, ये हवा किस प्रकार एक ही तरह से बहता है, नदी कैसे एक ही तरह से बहती है, कैसे पेड़ पौधे उगते हैं, फल देते हैं, फिर वापस मिट्टी मिल जाते हैं, और ये अनवरत क्रिया बनी रहती है। पूरी प्रकृति कैसे व्यवस्थित बनी हुई है, तो दिखाई देगा कि शून्य के अस्तित्व में ही ऐसा है। और देखेंगे तो दिखाई देगा कि शून्य के अस्तित्व में ही हर इकाई, मेरी आवाज ठीक आ रही है भैया?
बिल्कुल ठीक है भैया, बिल्कुल ठीक है।
आपको दिखाई देगा कि शून्य के अस्तित्व में ही हर इकाई दूसरी इकाई से जुड़ी हुई है। मैं अपने शरीर से जुड़ा हुआ हूँ, मैं आपसे जुड़ा हुआ हूँ, मैं आसपास की भौतिक रासायनिक वस्तुओं से जुड़ा हुआ हूँ, आप भी जुड़े हुए हैं, और ये शेष प्रकृति भी जुड़ी हुई है। पेड़ पौधे, मिट्टी, हवा, पानी सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और जुड़े भी हुए हैं और परस्परता को पहचान भी रहे हैं, निर्वाह भी कर रहे हैं कि नहीं। इसको थोड़ा अपने आप में ऑब्जर्व करिए। आप देखिए कैसे हमने बीज डाला, पानी डाला, थोड़ा खाद डाला और शेष काम अपने आप होता है। उसमें भी कौन सी बीज डाली, कितना पानी डाला, कितना खाद डाला, उसकी एक निश्चित संबंध है और उसके आधार पर बीज में अंकुरण होता है, अंकुरण से पौधा पनपता है, पौधे से वृक्ष बनता है और वृक्ष फैलता है, फल देता है, फूल देता है, और कैसे हवा के साथ संबंध को पहचानता हुआ रहता है, कैसे बनता रहता है, फिर एक समय के बाद वापस मिट्टी में मिल जाता है। ये कैसे क्रम बना हुआ है, कैसे आपका शरीर का एक पुष्टि होती है और कैसे शरीर एक समय के बाद उसकी पुष्टि रुक जाती है और है ना वापस एक है ना मिट्टी में मिल जाता है। अगर हम इन सब चीजों को देखना शुरू करेंगे तो दिखाई देगा कि इस शून्य में बने रहते हुए हर इकाई हर दूसरी इकाई के साथ परस्परता को पहचान रही है, निर्वाह कर रही है। और ऐसा होते हुए हर इकाई स्वयं में भी एक व्यवस्था है, अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदार भी है। तो हम सब स्वयं में एक व्यवस्था है। जो बात हुई ना, ये जो हम कह रहे हैं कि नियंत्रित हैं, तो हम स्वयं में व्यवस्था है, स्वयं में व्यवस्थित हैं और अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदार हैं। कैसे? इस संबंध के आधार पर।
तो हम आपस में जुड़े हुए हैं, हम बाकी चीज़ों से जुड़े हुए हैं और हम भागीदार हैं। तो आप अपने परिवार की व्यवस्था में भागीदार हैं और परिवार समाज की व्यवस्था में भागीदार है, समाज पूरी प्रकृति की व्यवस्था में भागीदार है। इस तरह से हर इकाई स्वयं में एक व्यवस्था है, अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदार है और समग्र व्यवस्था में भागीदार है। आप इस चीज़ को बारीकी से देखेंगे तो पाएँगे कि इतनी बढ़िया बात है ये कि मुझे व्यवस्था बनानी नहीं है। ऑलरेडी हर मनुष्य का व्यवस्था स्वीकृत है, शेष प्रकृति में व्यवस्था बनी हुई है, मुझे बस उसको समझना है और उसके अनुरूप होना है। अगर आपको लगे कि देखो समाज इतना अव्यवस्थित हो गया है, अब मुझे इसकी व्यवस्था ठीक करनी है, मुझे व्यवस्था बनानी है समाज में, तो ये तो बहुत ही डिफ़िकल्ट काम है, एक एक आदमी को सुधारना कितना मुश्किल काम है, तो ये व्यवस्था कैसे बनेगी, ये तो कभी नहीं बनेगी। और बहुत सारे हमारे भ्रांतियाँ भी बन जाती हैं, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है ना। एक तरफ हमारी चाहना भी बनी रहती है, दूसरी तरफ हम अपने आप में द्वंद्व में उलझन में रहते हैं कि व्यवस्था कैसे बनेगी। तो इस बात को आप बारीकी से देखेंगे, जब सहअस्तित्व को समझेंगे तो आपको दिखाई देगा कि व्यवस्था को बनानी नहीं है, व्यवस्था है, ऑलरेडी है। शून्य के सहअस्तित्व में व्यवस्था बनी हुई है, नित्य वर्तमान है ये। सिर्फ मेरा काम है उसको देखना और समझना, और वही अगले व्यक्ति का भी काम है। तो आपको दिखाई देगा कि जिसको अभी हम लोग कहते रहे कि समग्र व्यवस्था हो जाए, सार्वभौम व्यवस्था हो जाए, अखंड समाज हो जाए, तो अपने आप में देखें तो बहुत मुश्किल काम लगता है। परंतु यदि आपको ये दिखाई दे कि तो व्यवस्था तो पहले से ही बनी हुई है, सिर्फ हमने ध्यान नहीं दिया, अगले ने ध्यान नहीं दिया, तो शिक्षा विधि से अगर हम इसको ध्यान दिला दें हर एक व्यक्ति को, तो जैसा हम चाहते हैं वैसा होगा, है ना। हम चाहते हैं व्यवस्था में जीना, व्यवस्था में जी पाएँगे। हम चाहते हैं समाज में व्यवस्था, समाज में व्यवस्था होगी। तो इन तीन बातों को जोड़कर एक शब्द दिया, इसको कहा संपृक्त। तो संपृक्त एक शब्द है जिसके अगर विस्तार में जाए तो तीन बातें निकल कर आती हैं कि शून्य के सहअस्तित्व में ही हर इकाई ऊर्जित है, नियंत्रित है, यानी स्वयं व्यवस्थित है, और शून्य के सहअस्तित्व में ही परस्परता को पहचान रही है, निर्वाह कर रही है। इस प्रकार अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदार है और संबंध व्यवस्था और समग्र व्यवस्था में भागीदार है। इस चीज को थोड़ा सा पॉज लेकर आप सोचें, अपने आप में ध्यान दें, इससे जो भी, जो भी प्रश्न होंगे उस पर हम लोग बात कर सकते हैं। इनफैक्ट इस मुद्दे को और गहराई समझने के लिए थोड़ा अपने को और समय की भी आवश्यकता होगी, तो आगे जब रिफ्रेशर वर्कशॉप में आएँगे तो हम लोग बारीकी से और बात करेंगे। इस पे कुछ प्रश्न कोई नए साथियों, सुरेंद्र सिंह परिहार जी, सुरेंद्र सिंह परिहार जी।
जी अ, जी भैया नमस्ते मेरी आवाज़ आ रही है?
जी, आवाज आपकी क्लियर आ रही है।
जी मैं भैया मेरा एक प्रश्न था कि मैं जिसको हम सेल्फ कहते हैं ये यूनिट है या स्पेस है?
जो हम अभी बात कर रहे हैं तो यूनिट है,
अच्छा जी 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 जी।
तो आप भी एक इकाई है, जैसे आप देखें ना, आप एमपी में किसी एक स्थान पे हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपके फैलाव की एक सीमा होगी कि नहीं।
जी। जी जी।
मैं यहाँ नोएडा में हूँ तो मेरे फैलाव की एक सीमा है, कोई और साथी गाजियाबाद में है, उनके फैलाव की एक सीमा है।
तो हम सब की आकार है ना, सीमित आकार में।
जी।
परंतु स्पेस को देखें तो कोई फैलाव की सीमा नहीं है, हर जगह फैला हुआ है, सब जगह व्याप्त है, इसलिए इसको व्यापक कहा।
जी, जी।
जी ज्योत्सना जी।
जी बिल्कुल। भैया मेरा एक और प्रश्न था, अगर आप कहें तो मैं रखूं।
जी जी जी।
आ, अभी आ, आ, बात हुई कि हर इकाई अपने में ऊर्जित है,
हम्म।
लेकिन जब शरीर से मैं डिटैच हो जाता है तो फिर वो ऊर्जा काम करना क्यों बंद कर देती है, वो निष्क्रिय क्यों हो जाती है?
तो ऐसा नहीं कि ऊर्जा नहीं रही शरीर में,
मतलब आँख होते हुए भी नहीं देख पाती।
शरीर में ऊर्जा नहीं ऐसा नहीं है।
जी।
शरीर के साथ जो आपका संबंध का जिस प्रकार से पहचानना हो रहा था वो बाधित हो गया, क्योंकि जो अंग है शरीर का ना, जिससे आप संबंध पहचान पा रहे थे, वो अंग अब काम नहीं कर रहा है।
जी, जी।
तो क्रियाशीलता है परंतु अलग प्रकार से।
हम्म।
तो जो क्रियाशील है वो क्रियाशील ही रहता है, ठीक है ना।
जी, जी।
क्रियाशीलता में परिवर्तन हो जाता है। जैसे पेड़ है, ठीक है, जब तक हरा है ग्रो करता है, सूख के लकड़ी बन गया, ठीक है, अलग तरह से क्रियाशील है।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो क्रिया तो है परंतु क्रियाशीलता बदल गई उसकी।
जी भैया, जी भैया, धन्यवाद।
जी आरपी भैया, जी भैया, आरपी भैया, इस सत्र के लिए अपने पास कितना समय है?
हेलो।
हम साढ़े बारह या पौने कितने बजे तक कंटिन्यू करने वाले हैं? मैं अकॉर्डिंगली बात करूँ।
भैया पौने एक तक करने वाले हैं इसको।
हेलो।
पौने, ठीक है। तो जयप्रकाश जी का ब्रीफली एक प्रश्न लेते हैं, उसका फिर हम लोग आगे चलते हैं। जी।
हाँ, नमस्कार सभी को नमस्कार। आवाज आ रही?
जी, आवाज क्लियरली आ रही है।
हाँ, मेरा सिंपल सा सवाल है। देखिए, हम प्रकृति की चारों व्यवस्था को हमने समझा, मानव, जीव, प्राण, पदार्थ समझा। तो जो ये प्रकृति में जो, जो पर्वत है, नदियां हैं, पहाड़ हैं, पेड़ पौधे हैं, वो हमारे मानव के रास्ते में नहीं आते, लेकिन मानव उनके रास्ते में आता है। मेरा मतलब उनको नष्ट करता है, उनको, उनकी व्यवस्था को बिगाड़ता है और फिर अपने सुख से अपना जीवन जीता है। तो ऐसा क्यों है? जब हम चारों पढ़ते हैं ऐसा क्यों है और इसको, इसका क्या निदान है?
तो जो अभी हमने थोड़ा अध्ययन किया उसमें ये आपको दिखाई देगा कि मानव मैं और शरीर का सहअस्तित्व है और मैं में मानने की क्रिया होती है, ठीक है ना।
हम्म। जी जी। हाँ।
जो जड़ इकाइयों को देखें तो जड़ इकाइयों में मानने की क्रिया नहीं, सिर्फ पहचाना निर्वाह करना है। इसलिए एक निश्चित प्रकार से वो पहचानते रहते हैं, निर्वाह करते रहते हैं। जैसे हमारा शरीर है उसमें एक निश्चित पहचाना निर्वाह करना है, वैसे ही देखें तो अन्य जड़ इकाइयों में भी निश्चित प्रकार से पहचाना निर्वाह करना होता है। परंतु हम सब में मानने की क्रिया है।
हम्म।
ये मानने की क्रिया जानने के आधार पर निश्चित हो पाती है। जब तक जानना नहीं होता मानने में फेरबदल होता रहता है, मानने में अनिश्चितता बनी रहती है। ये जो मानने में अनिश्चितता होती है वो हमारे आचरण में अनिश्चितता तैयार करता है, इसलिए हमारा अनिश्चित आचरण बना रहता है।
जी।
तो मानने की क्रिया है तो अच्छी बात है, परंतु करने का काम यह है कि मानना जो है जानने के आधार पर हो जाए।
जी।
तो मेरा वही वही ज़ोर है कि यहाँ पर सही समझ की आवश्यकता है। मानव को सही समझ के ये बात लेके चलना है कि वो हमारे रास्ते में नहीं आ रहे हैं तीनों लोग तीन तीन व्यवस्थाएँ।
जी जी, है ना?
और हम हम मतलब मानव वो हमेशा उसके रास्ते में आ रहे हैं। ये प्रकृति का कई कई वर्षों से मैं देख रहा हूँ और दे, देख पाएँगे। तो हमको वो सही समझ क्या विकसित करना है कि सबको अपना अपना चांस मिला है अपने अपना ग्रोथ कीजिए अपने अपना इस प्रकृति की दुनिया में रहिए किसी किसी को कोई डिस्टर्बेंस ना करे। ये है बस।
उसी पे तो बात कर रहे हैं, उसी पे तो बात कर रहे हैं।
जी।
ये जो सही समझ की तो पूरी बात हो रही है।
जी
जी
ठीक thank you thank
ji next slide पे चलते हैं भैया। तो अब एक दृष्टि में ही पूरे अस्तित्व को अगर समझने का प्रयास किया जाए तो ऐसा दिखाई देता है कि अस्तित्व अस्तित्व है, शून्य है, शून्य में इकाइयाँ संपृक्त हैं। जो भी इकाइयाँ हैं ये आकार में सीमित हैं, अपने आप में क्रिया है, परस्परता में क्रियाशील हैं। और जो तीन बातें अभी कही गई कि स्वयं में व्यवस्था है, ऊर्जित है, संबंध को पहचानती निर्वाह करती है। तो प्रकृति की हर इकाई के बारे में, चाहे जड़ इकाई हो चैतन्य हो, ऐसा दिखाई देगा। शून्य के बारे में दिखाई देगा कि शून्य असीमित है, क्रिया शून्य है। अब इकाइयों में ही जो दो तरह की इकाइयाँ ध्यान में आई, जड़ और चैतन्य, इसको भी समझने की जो विधि है तो अपने ऊपर ध्यान देंगे, दिखाई देता है शरीर एक जड़ इकाई है, मैं चैतन्य इकाई हूँ। तो जो जड़ इकाइयां हैं वो सारी सामयिक हैं और उनमें सिर्फ पहचानना और निर्वाह करना ही हो रहा है। और अगर चैतन्य इकाइयों को देखें तो पहचानना निर्वाह करना तो है ही, परंतु उसके आधार में मानना है, और मानना जानने के साथ या जानने के अभाव में ये दो संभावनाएं बन जाती हैं उसमें। परंतु चार इकाइयों का पोटेंशियल तो है, जानना, मानना, पहचानना और निर्वाह करना। तो अभी भैया जो प्रश्न कर रहे थे, तो अगर सेल्फ में ये मानने की क्रिया हो परंतु जानना ना हो, ठीक है ना, तो हमारे आचरण की अनिश्चितता बनी रहती है।
you
तो जड़ इकाइयों में देखें तो दो तरह की अवस्था बन जाती है, एक तो पदार्थ अवस्था है और एक प्राण अवस्था है, जिसको अभी बी एन भैया शेयर कर रहे थे इस सत्र से पहले।
correct
तो पदार्थ अवस्था को देखें तो उसका सबसे छोटी इकाई परमाणु है, और परमाणु के बारे में हमने जो प्रचलित विज्ञान है उसमें अध्ययन किया है, तो उससे कुछ संकेत तो मिल जाता है कि उसको परमाणु कह रहे हैं। तो सबसे छोटी इकाई जो स्वयं में एक व्यवस्था है उसको परमाणु कह रहे हैं। परमाणु अंशों को देखें तो वो किसी परमाणु अंश के साथ जुड़कर ही एक व्यवस्था में रह पाते हैं। तो प्रकृति में जड़ इकाइयों में जो सबसे छोटी इकाई है, जो स्वयं एक व्यवस्था है, उसको परमाणु कह रहे हैं। और इन परमाणुओं को ही देखें तो मिलकर अणु बनाते हैं। अणुएं जो है मिलकर अणुरचना बनाती हैं। आप में से जो भी साथी विज्ञान की स्ट्रीम से होंगे, इन सब बातों से आपका परिचय होगा। और ये जो अणुएं हैं ये अणुरचना बनाती हैं। अब अणुरचना को देखें तो दो तरह की अणुरचनाएं हो सकती है, एक पिंड हो गया और एक रस। जैसे मकान एक पिंड है।
अरे नमस्कार। ठीक है। अरे thank you बहुत दिन में याद किया। अच्छा लगा।
जी, थोड़ा म्यूट कर लें भैया। जी, तो अणुरचनाएं दो प्रकार से हैं, या तो पिंड के रूप में है या फिर ना रस के रूप में है। तो पिंड के रूप में होने का मतलब जैसे मकान एक पिंड है, यानी एक आकार का बना रहता है, ठीक है ना, एक आकार आपने इसको दे दिया, उस आकार का बना रहता है। तो पिंड है, कुर्सी, टेबल, कंप्यूटर, ये सब पिंड के रूप में बने हुए हैं, निश्चित आकार के बने रहते हैं। दूसरे तरह की अनुरचना है जो रस है।
रस मतलब जो इसमें बहाव आपको दिखाई देगा, तो पानी है, द्रव है, हवा है, ये सब रस के रूप में है। तो ये रस मिलकर एक प्राणकोशा का निर्माण करते हैं, जो प्राणावस्था की सबसे छोटी इकाई है। तो जो सेल कह रहे हैं ना, वो प्राणकोशा है, जो प्राणावस्था की सबसे छोटी इकाई है। अब सेल्स का ही, यानी प्राणकोशाओं का ही जो एक प्रकार का संरचना है, उसे पेड़ पौधे बनते हैं। एक अलग प्रकार की संरचना से जीव शरीर बनता है, एक अलग प्रकार की संरचना से मानव शरीर बनता है। तो आपको दिखाई देगा कि पेड़ पौधे हों या जीव शरीर या मानव शरीर है, ये सब जड़ इकाइयां हैं। अब जीव शरीर में एक भाग होता है जिसको मेधस कहते हैं, और इस मेधस के सहयोग से वो जीव शरीर एक चैतन्य इकाई के साथ जुड़ पाता है, सहअस्तित्व पूर्वक रह पाता है। जिसको जैसे ही सहअस्तित्व बनता है उसको हमने नाम दिया जीवावस्था, जीवावस्था। वैसे ही हम सभी को देखें तो शरीर है, और शरीर एक चैतन्य इकाई के साथ जब सहअस्तित्व पूर्वक बना हुआ है तो उसको नाम दिया ज्ञानावस्था, यानी मनुष्य, हम सभी मानव। तो प्रकृति, प्रकृति में देखें, पूरी प्रकृति में तो चार अवस्था हैं, पदार्थ अवस्था, प्राण अवस्था, जीव अवस्था और ज्ञान अवस्था। ये जीव अवस्था है, यहाँ पे आपको मैं और शरीर का सहअस्तित्व दिखाई देगा। जो ज्ञान अवस्था है, यहाँ भी मैं और शरीर का सहअस्तित्व दिखाई देगा। तो अगर आप इस डायग्राम को भी देखें तो यहाँ जो संकेत ये बनाया गया है ना, ये सहअस्तित्व को दिखाने के लिए है। तो पदार्थ अवस्था में मैं नहीं है, प्राण अवस्था में मैं नहीं है, जीव अवस्था और ज्ञान अवस्था में। तो यहाँ पे है ना मैं दिखाई देगा। अब जीव अवस्था में आपको दिखाई देगा कि इसमें मानने की क्रिया होती है और इसमें जानने की क्षमता नहीं है। अब मानने की क्रिया बहुत सीमित होती है क्योंकि इकाइयां जो हैं, जो चैतन्य इकाई बहुत कम विकसित होती है। परंतु यदि ज्ञानावस्था को देखें तो इसमें जो चैतन्य इकाई है ये पहले से ही विकसित है, काफी विकसित है, जिसके कारण इसमें जानने का एक क्षमता बन जाता है, इसमें जानने की क्षमता होती है। और यदि हम देखें तो हमारे आचरण की अनिश्चितता कारण क्या है कि हमें जानने की क्षमता तो हो गई है परंतु जान नहीं पाए हैं, इसलिए उसको लेकर व्याकुलता है, इसलिए उसको है ना लेकर परेशानी है। तो यदि हम अपने आप में सही समझ, सही भाव इंश्योर कर पाए तो उससे स्वयं में तृप्ति होती है। और यदि हमारे अंदर सही भाव, सही समझ होता है तो हमारे जीने में भी एक निश्चितता आती है, जिसको हमने कहा निश्चित मानवीय आचरण। तो ये जो ज्ञान का काम है ये ज्ञानावस्था में यानी मनुष्य में होना है, और यही मूल काम है। इनफैक्ट मानव को ज्ञानावस्था क्यों कहा? क्योंकि ज्ञान हमारी मूलभूत आवश्यकता है। इस शब्द से आपको इंगित होगा कि ज्ञान हमारी एक मौलिक आवश्यकता है। भूलवश हम कई बार सुविधा को अपनी मौलिक आवश्यकता मान लेते हैं। सुविधा तो शरीर के लिए है, मेरी आवश्यकता तो ज्ञान है, सही समझ, सही भाव है। और इस ज्ञान और भाव से ही मैं सुखी भी होता हूँ और मेरा आचरण निश्चित भी होता है, और यही कुल करने का काम है। अब अगर हम इन इकाइयों को देखें जो पदार्थ अवस्था की इकाइयां हैं, प्राणावस्था की इकाइयां हैं, तो आपको दिखाई देगा कि इसमें एक चक्रीयता है। तो जैसे अपने बिल्डिंग बनाई, 108 तल्ले की बिल्डिंग बनाई, टावर बना दिया, है ना, बहुत बड़ा सबसे ऊँचा दुनिया का टावर बना दिया, परंतु हो सकता है कल को भूकंप आए, वापस मिट्टी में मिल जाए कि नहीं। तो आपको ये दिखाई देगा कि जो भी इधर हम रचनाएँ करेंगे ना, इनमें चक्रियता है। हमने मकान बनाया, भूकंप आया, मकान ढह गया। हमने गाड़ी बनाई, गाड़ी खरीदी, गाड़ी एक समय तक चली, उसके बाद वो टूट फूट गई, जंग लग गया, वापस मिट्टी में मिल गया। वैसे ही पेड़ पौधे बड़े हुए, वृक्ष बने ना, पूरा फैलाव हुआ, परंतु एक समय के बाद वापस टूट के मिट्टी में मिल गए। जीव शरीर के साथ भी ऐसा ही हो रहा है, मेरे शरीर के साथ भी ऐसा ही होने वाला है, आपके शरीर के साथ भी ऐसा ही होने वाला है। तो ये सब में दिखाई देगा आपको चक्रियता है, ये जो सिंबल बीच में बना हुआ है ना, ये चक्रियता है। यहाँ आपको दिखाई देगा, यहाँ चक्रियता नहीं, यहाँ विकास। विकास का मतलब क्या हुआ, ये एक रेखी है, एक दिशा में है, इसमें चक्रियता नहीं है। जैसे कोई बात हमें नहीं अगर समझ में आई, एक बार देखिएगा आरपी भैया कैसे कुछ लोगों का मैसेज आ रहा है कि स्क्रीन नहीं दिख रहा। आई होप टेक्निकल टीम या तो उनसे बात कर ले, शायद अब दिख गया हो।
ये शेयरिंग तो मैंने किया हुआ है।
हाँ, मुझे तो दिख रहा है, स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
मे बी नेटवर्क का कुछ इशू हो तो चला गया हो, ऐसा हो सकता है।
अगर आपने पॉज किया होगा तो नहीं दिखेगा लोगों को जो बाद बाद में ज्वाइन किए।
हाँ रिज्यूम रिज्यूम कर दिया भैया मैंने, रिज्यूम कर दिया।
हाँ, रिज्यूम करके रखिए।
जी। तो मुझमें ये संभावना है, ये विकास की संभावना है, चैतन्य इकाई में संभावना है, आप में संभावना है, है ना, हम सभी चैतन्य इकाइयां हैं, ये विकास की संभावना है। और ये भी आपको दिखाई दिया कि जो बात हमने एक बार समझ ली वो हमारे साथ निरंतर बनी रहती है। जैसे अगर मुझे संबंध दिख गया, समझ में आ गया, वो भाव मेरे अंदर हमेशा बना रहेगा। अगर मुझे विश्वास का भाव समझ में आ गया, उसकी निरंतरता होगी। सम्मान का भाव समझ में आ गया, निरंतरता होगी। प्रेम का भाव मुझे दिख गया, मेरे चिंतन में आ गया, उसकी निरंतरता होगी। तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कोई चक्रियता नहीं है और यही उपलब्धि है। अभी हम जो सूचना एकत्र करते हैं उस सूचनाओं को हम भूल सकते हैं। जैसे हमने मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ी, अगर हम दस साल तक ना पढ़े ना पढ़ाएं तो भूल जाएंगे। अभी आपको अगर फिफ्थ क्लास का ही कोई न्यूमेरिकल दे दिया है सॉल्व करने के लिए जो आपने किया होगा, और हो सकता है आज के दिन आपको बहुत समय लगे या ना कर पाए कि नहीं। किसी को अगर डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व किए होंगे और अभी दे दिया जाए सॉल्व करने के लिए शायद ना कर पाए, ऐसा हो सकता है। या किसी ने कोडिंग पहले बहुत अच्छे से की होगी परंतु भूल गए। तो जब हम सूचनाएं एकत्र करते हैं उन सूचनाओं में तो कोई निरंतरता नहीं है, ये भी हमको दिखाई दे। तो एक बात तो ये दिखाई दे कि मुझ में, यानी मैं एक निरंतर इकाई हूँ, दूसरा मुझ में ज्ञान की निरंतरता है, तीसरी बात कि सूचनाओं जो मैं एकत्र करता हूँ उसकी निरंतरता नहीं है, सूचनाओं में निरंतरता नहीं है, वो हम भूल सकते हैं। इसलिए सूचनाओं को एकत्र करने में कोई बहुत उपलब्धि है ऐसा नहीं है। सूचनाएं भी एक साधन है निर्वाह के लिए, शरीर के साथ निर्वाह के लिए, संबंध के साथ निर्वाह के लिए। तो अगर हम जैसे कोई भाषा सीखते हैं, जैसे हिंदी एक भाषा हमने सीखी, ये एक सूचना है जो हमने ली।
कुमार भैया?
निरंतरता नहीं है, निरंतरता तो ज्ञान में है।
थोड़ा सा आपका मिस हो गया था कुमार, आप फिर से थोड़ा रिपीट कर दीजिए लास्ट टू थ्री सेंटेंसेस।
जी जी भैया, तो एक बात तो हमें ये दिखाई दे कि मैं निरंतर हूँ, यानी चैतन्य इकाई निरंतर है। दूसरा ये दिखाई दे कि चैतन्य इकाई में ज्ञान की निरंतरता है। तीसरी बात ये दिखाई दे कि जो भी हम सूचनाएँ एकत्र करते हैं उसमें निरंतरता नहीं है। तो अभी शरीर से भी मुझे क्या मिलता है? सूचना ही मिलती है। कोई संवेदना आई और संवेदना किस रूप में आई? सूचना के रूप में आई। हमने कोई चीज सीखी, किस रूप में सीख ली? एक सूचना के रूप में। जैसे हमने एक भाषा सीख ली, हमने हिंदी भाषा सीख लिया, अंग्रेजी भाषा सीख ली, फ्रेंच सीख लिया, जर्मन सीख लिया। ये एक सूचना है जो हमने सीख ली और वो हमारे साथ निरंतर बनी रहने वाली नहीं, इसलिए हम इसको भूल जाते हैं, इसलिए इसको बार बार दोहराना पड़ता है, भाषा को दोहराना पड़ता है। कोई हमने कला सीख ली, उसको दोहराना पड़ता है, ठीक है ना। वैसे आपको दिखाई देगा कि जो शरीर से मिलने वाली संवेदना उसमें निरंतरता नहीं, क्योंकि वो भी एक सूचना है। हमने कोई स्वाद लिया और स्वाद एक समय बाद चला गया, तो जो उपलब्धि है वो बहुत ही क्षणिक रहा, सामयिक रहा। तो कोई भी सूचना की जो उपलब्धि होगी वो सामयिक होगी, परंतु जो ज्ञान की उपलब्धि होगी वो निरंतर होगी। तो इससे हमको ये भी बात स्पष्ट हो जाए कि अगर हमारे जीने के क्रम में हमने सूचना को प्रायोरिटी दे दी है, ठीक है ना, तो उसकी कोई उपलब्धि निरंतर बनी रहने वाली नहीं है, सामयिक रूप से होगी। यदि हम ज्ञान को प्रायोरिटी दे पाए, सही समझ को प्रायोरिटी दे पाए, पहली वरीयता दे पाए, तो उससे जो उपलब्धि होगी वो बनी रहेगी। ये बात मुझे लगता है हम सभी को स्पष्ट होगा। जी भैया आगे क्लिक करते हैं। तो ये आपको दिखाई देगा कि ये जो शेष प्रकृति है ना, ये पहले से ही व्यवस्था में है, सिर्फ उसमें चैतन्य इकाई ही है, वो भी ज्ञानावस्था की चैतन्य इकाई, जिसमें ज्ञान की संभावना है, और यदि ज्ञान पूरा नहीं हुआ है तो अव्यवस्थित है, ज्ञान पूरा हो जाए तो व्यवस्थित हो जाएगा। जी नेक्स्ट क्लिक करिएगा। तो केवल यही भाग शेष है, नहीं नहीं एक मिनट पीछे, केवल यही भाग शेष है और ये स्वयं द्वारा स्वयं में होना है। तो इस पे मैं एक या दो प्रश्न लेता हूँ, हम लोग कंटेंट को आगे लेके चलेंगे।
भैया चैट में दीपा रस्तोगी जी ने कुछ कहा है, दोबारा समझा दीजिए। दीपा जी आप कनेक्टेड हैं क्या?
आ,
जयप्रकाश जयप्रकाश जी।
तो वैसे आपने बहुत अच्छा समझाया, बिना स्लाइड के भी समझ में आया, लेकिन मन में यही प्रश्न आ रहा था कि जो दिखाई नहीं दे रहा वो आप बता रहे हैं, मतलब जो जो आपने सब बताया ना वो स्लाइड बाद में चेंज हो पाई, बस इतनी सी बात है।
अच्छा ठीक है, बट आपको बात तो पकड़ में आ गई है ना।
हाँ जी, पकड़ तो आ गई, अगर एक रिकैप क्विक वाला बाद में हो जाएगा तो अच्छा लगेगा।
तो मैं अभी पूरी बात रख लेता हूँ, फिर हो सकता है ब्रेक के समय इसको रिकैप कर लेंगे।
हाँ जी, हाँ जी।
जी
हाँ जी, thank you.
Vivek Kumar ji.
विवेक कुमार जक्कल जी।
बलवीर सिंह जी।
जी नमस्कार भैया।
जी नमस्ते।
मैं अपने आप को अब समझ पाया कि पहले हम सोचते थे हमने किताब को पढ़ लिया और तमाम प्रकार की ज्ञान अर्जित कर लिया कि हमने डिग्री हासिल कर ली तो अब समझ आए वो सिर्फ़ सूचनाओं को एकत्रित किया है। लेकिन यदि हमने अस्तित्व के साथ अस्तित्व के साथ जीना सीख लिया ये ज्ञान है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये समझ पाया मैं मतलब अभी तक की जो वार्तालाप हुई तो ये क्लियर है ना?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक देखा आपने जी।
सुलेखा गुप्ता जी।
जयप्रकाश जी अभी तो उनका हैंड भी रेज नहीं है। जी जयप्रकाश जी कुछ पूछना चाह रहे थे।
जयप्रकाश आनंद भैया। अमिता भोसले जी। अमिता दीदी आपने हैंड रेज किया है।
जी सर।
जी नमस्ते।
सर वो हैंड रेस्ट पहले किया था सर। नमस्ते सर। सर सब समझ में आ रहा है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
सब मैं साइंस की स्टूडेंट हूँ सर। जो जो आप बता रहे हैं ना ये परमाणु से अणु और ये संरचना वगैरह ये पकड़ा हुआ है पहले से लेकिन अभी इसको कनेक्ट कर पा रहे हैं रियल लाइफ से तो अच्छा लग रहा है सर।
जी।
Thank you sir.
जी संतोष सरैया जी।
धन्यवाद सर।
जी धन्यवाद धन्यवाद। संतोष सरैया जी।
हाँ जी जी सर नमस्कार। अ, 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 काफी बहुत रोचक लग रहा है और मुझे ऐसे लग रहा है कि कुछ जटिल है और अ, ये जो अंतिम जो बात बोली सर ने कि ये जो हमें ज्ञान जिसको हम ज्ञान कह रहे हैं वो एक्चुअली वो सूचनाएँ हैं हमारी और उसको ज्ञान में बदलने के लिए थोड़ा हमें बहुत और ही ज्यादा चिंतन की जरूरत पड़ेगी।
नमस्ते सर।
तो प्लीज इसको थोड़ा जब दोबारा आप उसको रिव्यू करेंगे तो मुझे मुझे लगता है कि मतलब हम जैसे तो मतलब थोड़े लोग थोड़ा और और क्लियर कर पाएँगे। वैसे चीजें तो समझ में आ गई हैं लेकिन उसको ज्ञान के रूप में समझने के लिए थोड़ा सा एक बार और रिव्यू की जरूरत है।
हाँ हम लोग जब रिफ्रेशर वर्कशॉप करेंगे ना उसमें आप आए तो हम लोग इन पे विस्तार से बात करेंगे। अभी थोड़ी समय की भी सीमा है।
तो ओके सर।
जी।
हाँ हाँ है correct correct correct. Okay sir okay sir okay sir.
भैया नमस्ते रश्मि बोल रही हूँ।
जी।
जैसा कि आपने अभी बताया कि ज्ञान अवस्था तक हम सब इकाइयाँ हैं शून्य की तो क्या कभी ये अवस्था भी हो सकती है कि हम खुद शून्य हो जाएँ?
देखिए इसको अगर हम जो पहले बात हुई देखें तो हम में से हर इकाई एक क्रिया है।
जी।
तो क्रिया तो क्रिया ही रहेगी ना क्रिया शून्य तो नहीं हो जाएगी।
जी।
तो क्रिया शून्य क्रिया शून्य के रूप में बना हुआ है। क्रिया क्रिया के रूप में बनी हुई है। क्रिया में व्यवस्था हो जाए क्रिया चैतन्य इकाई में देखें तो क्रियाओं में एक व्यवस्था हो जाए हारमोनी हो जाए लय हो जाए उसमें भी व्यवस्था की स्वीकृति हमारे अंदर पहले से बनी हुई है सिर्फ़ अपनी स्वीकृति के अनुरूप हो जाए।
जी। हम्म हम्म।
यही करने का काम है।
जी जी। धन्यवाद भैया।
जी। नेक्स्ट भैया आरपी भैया।
जी भैया जी बिल्कुल।
तो अगर इसको सार संक्षेप में देखें तो अस्तित्व सहअस्तित्व के रूप में नित्य वर्तमान है, अस्तित्व सहअस्तित्व है और इस रूप में है कि शून्य है जो व्यापक है, हर जगह व्याप्त है। उसमें जो सीमित आकार की इकाइयाँ हैं, संपृक्त हैं, यानी ऊर्जित हैं, नियंत्रित हैं, परस्परता को पहचानती हैं, निर्वाह करती हैं। तो अस्तित्व में प्रत्येक इकाई दूसरी इकाई से संबंधित है तथा परस्पर पूरक है। और अस्तित्व से अस्तित्व है, व्यवस्था तथा संबंध प्रकृति में है ही, इसे बनाना नहीं है। ये एक महत्वपूर्ण निष्कर्ष है कि हमको व्यवस्था या संबंध बनाना नहीं है, पहले से ही है, सिर्फ उसको देखना समझना है। तो इसे आपको दिखाई दिया कि हमारा काम तो बहुत सिंपल है कि सिर्फ देखना ही है, पहले से बना हुआ है। अगर हमें बनाना होता तो बात कहीं और चली जाती। तो हमें बनाना नहीं, सिर्फ देखना है, और देखने के लिए आप अपने आप में सक्षम है। ये एक और इम्पोर्टेंट बात है कि आपके अंदर इसकी सहज स्वीकृति पहले से बनी हुई है, संबंध की, व्यवस्था की, तो आप देखने में सक्षम भी हैं। यही बात है कि हमने उसको भी इतना महत्वपूर्ण नहीं माना तो नहीं ध्यान दिया, अब महत्वपूर्ण दिखेगा तो ध्यान देंगे। तो मानव को जो करने का काम है वो मात्र इतना है कि सहअस्तित्व, व्यवस्था तथा संबंध, इसको समझना है और इन्हीं के साथ जीना है। सहअस्तित्व पूर्वक जीना है, व्यवस्था पूर्वक जीना है, संबंध पूर्वक जीना है। और ये भी दिखाई देगा कि अस्तित्व के लिए अस्तित्व में हर प्राविधान पहले से ही है ही, तो अस्तित्व बना हुआ है। सहअस्तित्व के प्रति मेरे अंदर सहज स्वीकृति बनी हुई है, संबंध के प्रति, व्यवस्था के प्रति बनी हुई है, है ना। सिर्फ मुझे उसको एक वरीयता देनी है, उसे महत्व देना है ताकि हम उसकी ओर ध्यान दे पाए, समझ पाए। यही कुल करने काम है। जी आरपी भैया, अगर इस चीज को मैं वरीयता दे पाता हूँ, ध्यान देता हूँ, समझता हूँ, तो जो मैं की क्रियाओं के बारे में बात हो रही थी, तो कुछ क्रियाएं जो हमारी आ, हम लोगों ने उसको लिस्ट नहीं किया था और कहा था कि अभी एक्टिवेट होना बाकी है, इसलिए इस पर बात नहीं कर रहे और इस पर बात करेंगे। तो जब मैं इस बात को, सहअस्तित्व को देख पाता हूँ, व्यवस्था को समझ पाता हूँ, भावों का मेरे अंदर चिंतन हो पाता है, तो मेरे अंदर क्रियाओं की पूर्णता होती है, समझ की पूर्णता होती है। तो जो क्रियाएं अविकसित थीं या अल्प विकसित थीं, वो पूर्णतया विकसित हो जाती हैं। तो सहअस्तित्व को जैसा है वैसा देखना, इसको एक नाम दिया अनुभव, रियलाइजेशन। तो सहअस्तित्व मुझे जब पूरा जैसा है वैसा दिखाई देता है, तो जो पूरी प्रकृति है किस प्रकार इस पूरे शून्य में, इस प्रकार शून्य में बनी हुई है और किस प्रकार व्यवस्थित है, वो समझ में आता है। उसको नाम दिया बोध। और जब ऐसा होता है तो इच्छा में मुझे सारे भाव स्पष्ट होते हैं, विश्वास, सम्मान, स्नेह। तो अभी के क्रम में देखें तो अभी हम लोग बात करते हुए इच्छा, विचार, आशा के लिए जो के अर्थ में जो कल्पनाशीलता बनी हुई है उस पर अभी ध्यान दे रहे थे, उसको हम विश्लेषित कर रहे थे, उसका मूल्यांकन कर रहे थे। करते करते हम ऊपर की ओर गति करने लगते हैं और एक समय ऐसा आता है जब हमको पूरा अस्तित्व सहअस्तित्व रूप में दिखाई देता है। तो जो भी काम आंशिकता में हुआ था वो पूर्ण हो जाता है, यानी जो हमारा प्रकृति को समझना चल रहा था वो अभी समझने का काम पूरा हो गया। जो भाव एक एक करके स्पष्ट हो रहे थे इस अस्तित्व के भाव के साथ पूर्ण हो गए।
जो विचार में हम तुलना कर रहे थे, जो विचार में विश्लेषण कर रहे थे, इससे अस्तित्व की स्पष्टता के साथ उनमें एक पूर्णता आ जाती है। वैसे ही जो हमारे अंदर चयन आस्वादन हो रहा था, उसमें पूर्णता आ जाती है। अब मुझे सुख का स्रोत स्वयं में दिखाई देता है, यहाँ पे दिखाई देता है, जो ऊपर में एक और दो पे लिखा हुआ है है ना। अब मुझे सुख के लिए कहीं बाहर निर्भर होने की ज़रूरत नहीं, अब मैं स्वतंत्र हो गया। अभी तक जब तक ये क्रियाएँ विकसित नहीं हुई थी, मैं कहीं ना कहीं सुख के लिए बाहर भागता था। तो अभी अगर स्थिति को देखें तो हम सुख के लिए बाहर भागते हैं और बाहर जो भी हमको मिलता है उसमें ना तो निश्चितता होती है ना निरंतरता होती है। फिर हम अंदर की ओर जाते हैं, अपने आप में देखने का प्रयास करते हैं, अंदर में क्रियाएँ विकसित नहीं हुई है तो हमको यहाँ पे फिर उलझन होती है, फिर हम बाहर भागते हैं। कभी मनुष्य का जीना कुछ ऐसा ही हो जाता है कि कभी सुख के लिए बाहर भागता है, कभी अंदर भागता है और अपने आप में सुख की निरंतरता नहीं हो पाती। परंतु जब ये बात हमें समझ में आ जाती है पूरी तरह से, तो सुख का स्रोत हमारे अंदर बना रहता है। इसलिए हम कह रहे हैं कि सुख स्वभाव है, ना कि कोई बाहर का प्रभाव है। परंतु ऐसी स्थिति में आने के लिए हमको ये जाँच परख की ज़रूरत है, इस अध्ययन की ज़रूरत है, ताकि हम अपने आप में पूर्णतया व्यवस्थित हो पाए। तो समझ के आधार पर व्यवस्थित या संगीतमय कल्पनाशीलता सुनिश्चित होती है और जैसा हम वास्तव में होना चाहते हैं वैसा ही हम हो पाते हैं। हमारी योग्यता हमारी सहस्वीकृति के अनुरूप हो जाती है। तो जो शरीर है मुझे पूरी तरह से एक साधन के रूप में दिखाई देता है और ये दिखता है कि ये शरीर एक साधन है प्रकृति के साथ जुड़ाव का। और अब मैं जब व्यवहार करता हूँ, कार्य करता हूँ इस पूरे ज्ञान के साथ, समाधान के साथ, तो उसमें दूसरे का भी सुख होता है, शेष प्रकृति की समृद्धि भी होती है, मेरा तो बना ही रहता है। तो ये मैं निरंतर सुख की स्थिति में हो पाता हूँ। यही हम सबके लिए श्रेय है, यही हम सबके लिए पहुँचने की है ना स्थिति है, जहाँ हम गंतव्य है, जहाँ हम पहुँचना चाहते हैं। इसी को अपने आप में सुनिश्चित करने के लिए पूरी शिक्षा दीक्षा है। तो अनुभव के आधार पर, बोध के आधार पर हमारे इच्छा, विचार, आशा सुनिश्चित हो पाती है, निश्चित हो पाती है पूर्णतया के अर्थ में। जी, तो एक बार ये देख लें कि क्या हम ऐसी स्थिति में आना चाहते हैं कि नहीं, क्या लगता है? उसमें चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड कर दें। क्या आप में से हर व्यक्ति ऐसी स्थिति में आना चाहेगा? जी भैया नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो अगर अभी तक जितनी बात हुई, पिछले चार दिनों में हुई और आज जितनी बात हुई, अब उसको हम लोग एक दृष्टि में देखने काम करते हैं। तो ये बात ही हुई थी कि मूल्य शिक्षा का वर्कशॉप है, मूल्य शिक्षा का शिविर है। तो मूल्य का अर्थ क्या है, इसको पहले सेशन में ही परिभाषित किया गया था कि मूल्य का मतलब है अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदारी। तो एक उदाहरण भी आया था कि कलम अगर देखें तो कलम का मूल्य क्या है, वो लिखने में मदद करता है। पानी का मूल्य क्या है, प्यास बुझाता है। वैसे ही हम देख सकते हैं कि एक एक इकाई का मूल्य क्या है। अगर अपने आप से शुरू करें तो मेरी जो क्रियाएँ हैं, इच्छा है, मेरी इच्छा का मूल्य क्या है? अगर वो इच्छा मेरे सुख के अर्थ में भागीदार है तब तो मूल्यवान है वो इच्छा, अदरवाइज़ वो मूल्यवान नहीं है। मेरा विचार यदि मेरे सुख के अर्थ में भागीदार है तो मूल्यवान है, अन्यथा मूल्यवान नहीं है। ऐसी मेरी जो आशा है, तो इसको हम देख सकते हैं कि स्वयं की जो क्रियाएँ हैं उनका मूल्य स्वयं में व्यवस्था में भागीदारी है, न कि अन्यथा।
वैसे ही जो शरीर का मूल्य है वो क्या है? तो शरीर एक साधन के रूप में काम करता है, तो एक मानव के रूप में मैं अपने आप में व्यवस्थित रहता हूँ और बड़ी व्यवस्था में भागीदारी कर पाता हूँ। ये शरीर की भागीदारी हुई, शरीर का मूल्य हुआ। वैसे परिवार में आपका मूल्य क्या है, वो इस बात से तय होता है कि परिवार की व्यवस्था आपकी भागीदारी क्या है। तो आपके परिवार में होने से परिवार की व्यवस्था बनती है या उसमें कुछ व्यतिरेक आता है। अगर परिवार की व्यवस्था बनती है तो आप परिवार के मूल्यवान होते हैं, नहीं बन पाती तो कहीं ना कहीं आपको अपने ऊपर ध्यान देने की जरूरत है, हम सबको ध्यान देने की जरूरत है। तो इस समाज में हमारा मूल्य क्या है, वो इस बात से तय होता है कि समाज में हमारी भागीदारी कैसी है। प्रकृति में हमारा मूल्य क्या है, इस बात से तय होता है कि प्रकृति में हमारी भागीदारी कैसी है। अस्तित्व में हमारा जो मूल्य है उससे अस्तित्व में भागीदारी के अर्थ में। तो ये अपने को दिखाई देगा कि संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व, इस भाव के साथ ही मैं पूरे अस्तित्व की व्यवस्था में भागीदार हो पाता हूँ। तो संबंध के साथ मैं हर एक मानव के साथ भागीदार हो पाता हूँ, व्यवस्था के भाव के साथ पूरी प्रकृति के साथ भागीदार हो पाता हूँ, और सहअस्तित्व का भाव इन सब के आधार में रहता है। तो इस कार्यशाला के द्वारा हमने मानव के सार्वभौमिक मूल्यों को समझने का प्रयास किया है और आप पाएँगे कि भिन्न भिन्न परंपराओं में, भिन्न भिन्न पुस्तकों में, भिन्न भिन्न विधियों से जिन चीजों को देखने समझने का प्रयास किया वो यही है कि मानव अपने आप में सुखी हो पाए और दूसरों के सुख में भागीदार हो पाए कि नहीं। क्या लगता है ऐसा है या नहीं है? इसलिए इनको सार्वभौमिक मूल्य कहा। जी नेक्स्ट स्लाइड भैया। तो अब जितनी भी हम लोगों ने बातें की अलग अलग स्तरों पे, उसको अगर एक दृष्टि में देखा जाए तो हमने अस्तित्व की बात की और दिखाई देगा अस्तित्व सहअस्तित्व है। अभी दिखाई देगा कि जितनी भी बातें अभी तक हुई हैं उसका कोर अगर पॉइंट है तो सहअस्तित्व है। तो इसमें हम लोगों ने देखा कि कैसे प्रकृति शून्य में संपृक्त है। तो मानव, कोई म्यूट कर ले, हाँ, मानव में सहअस्तित्व को अनुभव करने की क्षमता है ही, और जो अनुभव क्रिया की बात हुई मुझे सहअस्तित्व दिख जाए, उस अनुभव की क्षमता हमें से हर एक मानव में है। हम में से हर एक में ये क्षमता है कि हम पूरे विश्व के लिए मार्गदर्शन दे पाए कि नहीं, हम सभी के सुख में भागीदार हो पाए, सभी के प्रति जिम्मेदार हो पाए। प्रकृति को देखें तो प्रकृति में जिस मूल्य की बात की, परस्पर पूरकता कहा, अब वो भी क्या है? यही सहअस्तित्व जब चार अवस्थाओं के बीच में दिखाई देता है तो परस्पर पूरकता के रूप में दिखाई देता है। इसको जब समझने गए तो संबंध और व्यवस्था पे बात हुई और उस पर ध्यान गया हमारा। जब हमने समाज में मानव लक्ष्य की बात की तो वो भी क्या है? तो पहले बात कहा समाधान। समाधान का अर्थ भी क्या हुआ कि जो सहअस्तित्व है इसका ज्ञान हर एक में हो जाए, इसका अनुभव हर एक में हो जाए, तो उसके आधार पर विचार में समाधान होगा। यही बात अगर समाधान पूर्वक हमको दिखाई देती है तो मैं सुविधा की आवश्यकता को भी ठीक से तय कर पाता हूँ, शरीर के आ, साथ भी मैं निर्वाह ठीक से कर पाता हूँ और शेष प्रकृति के साथ भी निर्वाह ठीक से कर पाता हूँ। वही समृद्धि है।
फिर अभय का मतलब क्या हुआ कि संबंध में सहअस्तित्व को मैं देख पाता हूँ, समझ पाता हूँ, निर्वाह कर पाता हूँ, और सहअस्तित्व तो है ही। तो वही सहअस्तित्व समाज में मानव लक्ष्य के रूप में दिखाई देता है। जैसे वो प्रकृति में परस्पर पूरकता के रूप में दिखाई देता है, वैसे ही समाज में मानव लक्ष्य के रूप में दिखाई देता है। और हमने इस पे मानव प्रकृति संबंध की बात की और मानव में स्वयं के को समझने का प्रयास किया, परिवार के रूप में, समाज के रूप में ना, किस तरह से हम जुड़े हुए हैं, भिन्न भिन्न आयाम कैसे बने हुए हैं और कैसे उसमें भागीदारी करनी है, इस पर उन्होंने बात की। फिर परिवार को देखें तो हम लोगों ने सहअस्तित्व के भाव को ही ठीक से समझने का प्रयास किया। जैसे मैं विश्वास की बात करूँ, अब विश्वास क्या है? जब मैं कह रहा हूँ कि मैं आपको सुखी करना चाहता हूँ, आप मुझे सुखी करना चाहते हैं, ये हमारा और आपका सहअस्तित्व ही तो है, और क्या है? मैं आपका सही आकलन करना चाहता हूँ, आप मेरा सही आकलन करना चाहते हैं, यही तो सहअस्तित्व है। जब प्रेम की बात की तो हर मानव के संबंध को जो पहचानने का काम है, ये सहअस्तित्व ही तो है। तो वही सहअस्तित्व मानव मानव संबंध में इन नौ भावों के रूप में दिखाई देता है और इसको भी हमने समझने का प्रयास किया। और दिखता है कि हमें से हर एक में इन भावों को स्वयं में सुनिश्चित करने की क्षमता भी है कि नहीं, चाहना तो है ही, क्षमता भी है। और इस प्रकार हम उभय सुख को इंश्योर कर पाते हैं, जी पाते हैं। वैसे मानव को जब हमने बात किया तो स्वयं तथा शरीर के सहअस्तित्व का बात किया, तो यहाँ तो सहअस्तित्व शब्द हमने सीधे सीधे प्रयोग किया ही कि मेरा और शरीर का सहअस्तित्व बना हुआ है। तो हमने इसमें संयम भाव को समझने का प्रयास किया, स्वास्थ्य को समझने का प्रयास किया। वैसे अपने आप में मैं देखूं तो मेरी क्रियाओं में व्यवस्था हो जाए, लय हो जाए, संगीत हो जाए, उसको अलग अलग नाम दिए, तो उसको सुख, शांति, संतोष और आनंद का नाम दिया। अब इनका थोड़ा सा अर्थ समझते हैं। तो सहअस्तित्व का अनुभव होता है, उसके आधार पर मेरे अंदर व्यवस्था का बोध पूर्ण हो जाता है, पूरा पूरी व्यवस्था हमको समझ में आती है, इसको एक नाम दिया आनंद। वैसे ही जब हमारे अंदर पूरी प्रकृति की व्यवस्था समझ में आती है तो मेरी इच्छाएं निश्चित होती हैं, किस अर्थ में? व्यवस्था के अर्थ में, संबंध के अर्थ में, उसको नाम दिया संतोष। अब मेरे अंदर कोई उथल पुथल इच्छा में नहीं रहा, कोई मत, कोई विरोधाभास, कोई कंफ्लिक्ट नहीं रहा। जब ऐसा होता है तो मेरे विचारों में जो अंतर्द्वंद था वो सब चला गया, विरोध था वो चला गया, शांति होती है। और जब ऐसा होता है तो मैं हर क्षण सुख का आस्वादन कर पाता हूँ। तो जिसको निरंतर सुख कहा उसमें ये चारों समाहित हैं। ये निरंतर सुख तभी होता है जब सहअस्तित्व का अनुभव होता है और उससे हमारे अंदर आनंद, संतोष, शांति और सुख सुनिश्चित होते हैं। तो हम सबके अंदर निरंतर सुख से जीने की इच्छा तो बनी हुई है, सही समझ, भाव और विचार की क्षमता भी बनी हुई है। तो हमने जितने भी सार्वभौम मूल्यों की बात की, वो अगर उसको देखें तो यही सारे सार्वभौम मूल्य हैं जिसको हम लोग समझने का प्रयास करते रहे। जी, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
तो मानव के लिए कार्यक्रम क्या बनता है? तो यदि हम मानव के लिए कार्यक्रम देखें तो एक एक के रूप में देखें तो व्यवस्था को समझना और व्यवस्था में जीना यही कार्यक्रम बनता है। तो जब भी हम लोग प्रयास करते रहे एक्सप्लोर करने का, जाँच परख करने का, वो जांचना परखना हमारे स्वयं में हो जाए, वैसा ही हमारा जीना हो जाए। तो हर एक स्तर पे हमारा व्यवस्था को समझना हो जाए, व्यवस्था में जीना हो जाए, यही कुल कार्यक्रम बनता है। इस बीच में बस एक प्रश्न मैं ले लेता हूँ, कुछ हैंड्स रेज्ड हैं। राकेश कुमार अग्रवाल जी, पुष्पेंद्र जी। जी जी पुष्पेंद्र जी।
जी सर। आ, सर ये जो आपको बता रहे हैं ये काफी अच्छी नॉलेज है। ये सारी चीजों में सामंजस्य कैसे रखा जाए, क्योंकि सामंजस्य ही मुझे लगता है कि इसमें आ, सबसे बड़ी समस्या आती है मानव और प्रकृति परिवार इन सब चीजों में।
देखिए, अभी हमको सामंजस्य इसलिए बैठाना पड़ता है ना क्योंकि स्पष्टता नहीं होती है। तो जैसे अगर हमको दिखाई दे कि हर मनुष्य को मैं सुखी करना चाहता हूँ, हर मनुष्य मुझे सुखी करना चाहता है, तो संबंध में सामंजस्य बैठाने की कोई आवश्यकता ही नहीं बनी। फिर तो हमको दिखता है कि चाह सबकी ठीक ही है, है ना, सिर्फ मुझे समझना है और अगले के समझने में सहयोग करना है। तो एक बार हमको पूरी बात ठीक ठीक दिखाई देती है तो फिर हमको दिखता है कि सबके अंदर व्यवस्था की स्वीकृति है ही, व्यवस्था अस्तित्व में पहले से बनी हुई है और हर एक के लिए काम इतना ही है कि इसको देखना और जीना है, उस अर्थ में मुझे भागीदार होना है। तो जब हमको विरोध लगता है तब तो लगता है सामंजस्य बैठाना पड़ेगा कि एक की आवश्यकता पूरी होगी तो दूसरे की नहीं होगी, है ना।
जी सर, वो स्थिति ऐसी आती जी कि कभी हाँ जी सर, आप बात पूरी करें।
एक वो तब जी, तो जब हमको स्पष्टता नहीं होती तो फिर हमको लगता है कि उसमें किसी प्रकार बैलेंसिंग करना पड़ेगा, सामंजस्य बैठाना पड़ेगा। परंतु जब हमको स्पष्टता होती है तो हमको दिखता है कि सभी एक दूसरे के लिए पूरक है, एक का सुख दूसरे के सुख में पूरक है। हाँ, तब तक जब तक कि सुख को समझा नहीं है विरोध है। सुख को समझ लें तो मेरा सुख आपके सुख में पूरक है, आपका सुख मेरे सुख में पूरक है।
जी।
ये ठीक है?
हाँ सर, ये अ, बात आपने सही कही है, लेकिन ये चीजें कभी कभी क्या होती है कि मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मु- मुझसे जो दो लोग जुड़े हुए हैं वो दोनों लोग नहीं समझ पा रहे हैं उस चीज को। तो वहां पे मैं तो चाहता हूँ कि ये सामंजस्य बैठ जाए, लेकिन उन दोनों लोगों के बीच में एक वो जैसे दो अ, चकलों के बीच में फंस के रह जाता है।
उसमें और थोड़ा ध्यान से देखें कि आपको क्या लगता है, वो समझना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं।
जी अब हाँ ये बात भी है सर।
कहीं ना कहीं हमको शंका हो जाती है, समझना नहीं चाहते।
कहीं हमको शंका हो जाती है कि एक दूसरे को सुखी नहीं करना चाहते तो हम परेशान होते हैं। ठीक है, हम लोग ब्रेक में इस पर और बात करेंगे, है ना? अभी थोड़ा मैं इसको समाप्त कर देता हूँ। तो स्वयं के स्तर पे जो करने काम है, जो अभी हम कर रहे हैं।
हेलो। हेलो।
जी जी राकेश जी।
हम्म, भैया नमस्ते।
जी नमस्ते।
भैया मैं अ, थोड़ा सा रोक रहा हूँ आपके लिए क्षमा चाहता हूँ उससे।
जी।
अ, पिछली स्लाइड में जो आपने स्तर नंबर तीन पर जो समाज की व्यवस्था संबंध के बारे में बताया था, थोड़ा सा एक बार इस पे पुनः आपसे विचार चाहता हूँ सर, थोड़ा सा।
तीन नंबर पे ये हाँ हाँ बताइए। तो हम लोगों ने मानव लक्ष्य की बात की थी इसमें।
समाज समाज वाली स्थिति जो
मानव लक्ष्य की बात।
समाज के बारे में स्तर स्तर हाँ जी।
तो समाज के स्तर पे हमने मानव लक्ष्य की बात की थी। आप वो अटेंड कर पाए थे पूरा सेशन समाज वाला? समाज का जो सेशन था आप उसको अटेंड कर पाए थे?
हाँ किया है, लेकिन फिर से एक बार पुनः।
अच्छा, थोड़ी आपकी आवाज टूट रही है।
ऐसा कहना चाह रहे हैं ना कि हमने किया था लेकिन थोड़ा संक्षिप्त।
पुनः एक बार जी।
अच्छा ठीक है भैया, मुझे लगता है आगे चलें, भैया का कनेक्शन शायद नहीं रहा है।
नहीं भैया, मैं ये चाह रहा था कि एक बार पुनः उस पर थोड़ा सा प्रकाश आप डाल देते, ये आपसे निवेदन था मेरा।
अच्छा, थोड़ा सा ऐसा करेंगे या तो आ, या तो शाम को थोड़ा समय मिल जाए तो कर लेंगे हम लोग, अदरवाइज थोड़ा समय की सीमा है ना, इसमें मुझे अपनी बात अभी पूरी करनी होगी।
चलिए ठीक है भैया, ठीक है, ठीक है भैया, ठीक है, ठीक है।
आ, तो हम अपने आस, अपने स्तर पे देखें ना तो तीन तरह का काम करने योग्य है। एक तो ये कि जो हमको प्रस्ताव मिला उसको हम जांचें अपने आप में, अपने अधिकार पर जांचें, ताकि हम सही समझ को अपने आप में सुनिश्चित कर पाएं। हमारे अंदर जो भाव विचार हो वो सही समझ के आधार पर हो, जो व्यवहार कार्य हो और बड़ी व्यवस्था में भागीदारी हो वो भी सही समझ के आधार पर हो, ताकि पूरक हो। तो एक तो अपने आप में करने वाला काम है कि हम अपने आप में प्रस्ताव को सुने, जांचें, जी कर देखें। दूसरा जो अपने आप में करने वाला काम है वो ये है कि हम अपने आप में सजग रहें कि मेरे अंदर क्या इच्छा बनी हुई है, क्या क्या इच्छाएं हैं मेरे अंदर, विचार में क्या चलता है, क्या हमारे अंदर आशा बनी हुई है, और भी हर क्षण अगर हम कर पाए। और तीसरा काम इन दोनों के साथ कि जब मैं अपने आप में इन प्रस्तावों को जांचने में लगा हुआ हूँ और साथ में अपनी मैं स्थिति के प्रति सजग भी हूँ कि आ, क्या स्थिति है मेरी, कितनी सुखद है, कितनी दुखद है, कितनी मेरे स्वभाव के अनुरूप है, कितनी अन्यथा है, तो अपना मूल्यांकन भी कर पाता हूँ। तो अपनी इच्छा, विचार और आशा का मैं मूल्यांकन कर पाता हूँ अपनी सहज स्थिति के आधार पर। ये काम स्वयं में करने योग्य है। तो आपको दिखाई देगा कि ये जो मेरे अंदर पहले से बना हुआ है मेरी सहज स्वीकृति, उसके अनुरूप जीते हुए मेरे जो स्थिति है उसमें व्यवस्था होने लगती है। तो जैसा मैं वास्तव में हूँ और जैसा मैं वास्तव में होना चाहता हूँ उसमें एक अनुरूपता हो जाती है। ये काम स्वयं में करने योग्य है, ये हर मानव के लिए कार्यक्रम है। जी आप ही भैया।
अगर हम समाज के स्तर पर देखें तो एक कार्यक्रम है लोक शिक्षा का। लोक शिक्षा मतलब जो वयस्कों के लिए है। तो सही समय और सही भाव वाले मानव तैयार हों और वो फिर माता पिता के लिए, भाई नीति निर्माताओं के लिए, शिक्षकों के लिए, पुलिस अधिकारियों के लिए, प्रशासनिक अधिकारियों के लिए, है ना भिन्न भिन्न उत्पादन कार्यक्रम से जुड़े हुए लोगों के लिए ऐसे कार्यक्रम तैयार कर सकते हैं ताकि उनमें समझ बने। और इसका स्कोप काफ़ी है। अगर आप जहाँ भी काम कर रहे हैं वहाँ पे आप देखेंगे कि अगर शिक्षक हैं तो शिक्षकों के लिए हम काम कर सकते हैं। अगर हम समाज में रह रहे हैं अपने मोहल्ले के लोगों के लिए काम कर सकते हैं। इनफैक्ट हम लोगों ने इस दिशा में प्रयोग करते हुए लगभग लगभग हर तरह के बैकग्राउंड के लोगों के साथ काम किया, इवन जेल के कैदियों के साथ काम किया। और कई बार ये दिखने में आया कि जेल के कैदियों में जो परिवर्तन हो सकता है वो काफ़ी तेज हो सकता है। कई बार आ, हो सकता है कि जेल के चलाने वाले लोगों में उतना परिवर्तन ना हो जितना जेल के कैदियों में हो सकता है। तो लोक शिक्षा का कार्यक्रम जो वयस्कों के लिए किया जा सकता है वो एक प्रकार का कार्यक्रम है। दूसरे प्रकार का कार्यक्रम है शिक्षा संस्कार का, जो नियमित एक कार्यक्रम है। तो छोटे बच्चे से लेकर हायर एजुकेशन तक के बच्चों के लिए शिक्षा संस्कार के पाठ्यक्रम, पुस्तक, योजनाएँ बनाई जा सकती हैं, जिसमें जिन लोगों को बात समझ में आ रही है, जो एक निश्चित आचरण से जी पा रहे हैं और बड़ी व्यवस्था में भागीदारी भी कर पा रहे हैं, ऐसे लोग शैक्षणिक पाठ्यक्रम के को तैयार कर सकते हैं, उसके पुस्तकें लिख सकते हैं, उसके अभ्यास पुस्तिकाएँ बना सकते हैं। फिर सामाजिक रूप से जो प्रासंगिक चीज़ें हैं उनको आपस में बैठाकर और शिक्षा में समावेशित कर सकते हैं, ऐसी परियोजनाएँ बना सकते हैं, उसके लिए अनुकूल वातावरण तैयार कर सकते हैं। तो दूसरे तरह का जो कार्यक्रम है वो शिक्षा संस्कार का कार्यक्रम है। और तीसरा जो कार्यक्रम है शिक्षा से आगे बढ़कर, वो ये है कि शिक्षा तंत्र तो है ही, साथ में उत्पादन का तंत्र है, विनिमय का तंत्र है, न्याय व्यवस्था है, ठीक है ना, सुरक्षा व्यवस्था है। तो हर एक आयाम में, समाज के हर एक आयाम में इसको समावेशित किया जाए। तो अगर आप इसके क्रम को देखेंगे तो लोक शिक्षा के साथ एक बैकग्राउंड तैयार हुआ। शिक्षा संस्कार में हम समाज के एक आयाम में काम किए, अब इससे आगे बढ़कर हम समाज के हर आयाम में काम कर सकते हैं और ऐसा करते हुए परिवार से लेकर विश्व परिवार तक स्टेप बाय स्टेप हम व्यवस्था को इंश्योर कर सकते हैं। तो एक बात आपको दिखाई देगी कि जैसे कोई बात आज आपने सुनी, तो अगर आप इसको अपने आप में जांचते परखते रहें निष्ठापूर्वक, तो दस वर्षों में आपकी ऐसी स्थिति बन सकती है कि आपको दिखाई दे कि हाँ यही सही है और यही जीना है, मुझे यही करना है। और इनफैक्ट हम लोग तो देख रहे हैं कि जिस तरह से ऑनलाइन मोड में कार्यक्रम चल रहा है, बहुत ही कम समय में लोग इस निर्णय पर पहुंच पा रहे हैं। तो कम से कम एक व्यक्ति दस वर्षों में तैयार हो सकता है और वो व्यक्ति अगले दस वर्षों में दस लोगों को तैयार कर सकता है। और ऐसे देखें तो सौ वर्षों में एक हजार करोड़ लोग तैयार हो सकते हैं। ये क्रम तो बन सकता है सिर्फ लोक शिक्षा से। अगर ये शिक्षा संस्कार में आ जाए, यानी कि जैसा कि अभी एमपी में शुरू हुआ क्लास नाइन टू ट्वेल्व के लिए, और वैसे हम लोग प्राइमरी सेक्शन से शुरू कर पाए, उसके लिए उतने शिक्षक तैयार हो जाएं और जो व्यवस्था बनी हुई है देश की, अगर उसमें इसको समावेशित किया जाए, नीतियों में समावेशित किया जाए, सिस्टम में इसको इनकॉर्पोरेट किया जाए, तो उससे बहुत कम समय में काम पूरा हो सकता है, बीस से पचास वर्ष में हो सकता है। और यदि हम जीने के हर आयाम में इसको लेकर आए कि जहाँ खेती बाड़ी हो रही है वहाँ भी लोग समझें, जहाँ मशीन में फैक्ट्री में काम हो रहा है, फैक्ट्री में जहाँ काम हो रहा है वहाँ पे भी लोग समझें, जो लोग बैठ के बाजार में कुछ सामानों को बेचने का काम करें उनका वहाँ वहाँ भी इस बात को समझें। अगर हम लोग समाज के हर आयाम में इस बात को ले जा सकें तो और भी कम समय लगेगा, दस से बीस वर्ष हो सकता है। अब तो हम ये सोच सकते हैं कि एमपी में, और आप सभी साथी एमपी के भिन्न भिन्न जिलों से हैं, अगर हमें निर्णय ले पाए कि हमको आ, कम से कम एमपी में इस पूरी बात को सुनिश्चित करना है, तो आप में से हर व्यक्ति में क्षमता है कि अपने आप में ज्ञान को, समाधान को इंश्योर कर पाएगा, और ये भी क्षमता है कि इस सिस्टम में भिन्न भिन्न जगहों पर अपनी बात को पहुंचा पाएगा। तो अगर हम उस तरह से निर्णय लेंगे तो बहुत कम समय में देश के एक भाग में तो ठीक से काम हो ही सकता है, ऐसे दूसरे भागों में भी काम हो सकता है। तो पूरी धरती पे अगर हम देखें तो कम समय में काम पूरा, जहाँ हम लोग सोच रहे हैं कि 2050 तक ये धरती जीने लायक रहेगी कि नहीं रहेगी, 100 वर्षों बाद ये धरती का क्या हाल होगा, उसके बजाय अब हमको ये दिख सकता है कि 100 वर्षों बाद पूरी धरती व्यवस्थित होगी, धरती पे लोग सुखपूर्वक रह रहे होंगे। इनफैक्ट एक दूसरी तरफ से जो कार्यक्रम चल रहे हैं विदेशों में भी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी कि लोग अब सुख की बात करने लगे हैं कि देश कितने सुखी हुए, कौन सा देश सुखी है, साधन संपन्न तो हो गए, और ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो साधन संपन्न हो गए देश वो सुखी हो कोई जरूरी नहीं है कि नहीं। जी नेक्स्ट स्लाइड भैया। तो इतनी बात मुझे अपनी तरफ से कहनी थी, और मूल्यांकन के लिए यदि कोई आपको भैया संक्षेप में बात रखनी तो रख लें। इसके पहले मैं एक दो प्रश्न ले लूँ क्या आरपी भैया?
जी भैया प्रश्न ले सकते हैं आप।
जी तो अब समय है, मैं कुछ प्रश्न ले लेता हूँ। जिन लोगों ने अभी तक प्रश्न नहीं रखा उनके मैं प्रश्न ले लेता हूँ। तो श्रीमती ज्योति गंगराडे जी।
Yes sir.
जी बताएं, आपका कोई प्रश्न है?
नो सर मुझे जो प्रश्न पूछना रहता है वो कोई ना कोई पूछ ही लेते हैं। तो सर मिल ही जाते हैं।
अच्छा अच्छा ठीक है, बहुत अच्छी बात है। ये भी पूरकता है।
बढ़िया, अच्छा है।
जी हाँ वही सर।
नमस्ते भैया।
तो इसलिए मैं वो अ, तुरंत नोट कर लेती हूँ। तो
हम्म अच्छा है दीदी, बढ़िया है
अच्छा ठीक,
ओके सर ओके और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और कार्यक्रम पहली बार ही।
बहुत। नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है दीदी। और आपके रिफ्लेक्शन को भी हम लोग ना, जो भी आपके विचार हैं ना, उसको हम लोग हम लोग सुनेंगे अभी भोजनावकाश के बाद, है ना?
Yes sir. Yes sir yes sir बिल्कुल।
हाँ, तब तक विजय भैया का सुन लेते हैं, विजय कुमार उपमन्यु जी।
जी नमस्ते भैया।
नमस्ते भैया।
ये ये कह रहा था कि मैं अभी कुमार भैया जेल वाली बात कर रहे थे, तो जेल के कैदियों के लिए कार्यक्रम क्या बना था और क्या बन सकता है, इस तरीके से थोड़ा सा हल्का सा कुछ।
नमस्ते।
संक्षेप में अगर उसको बताएँ तो एक समय जो बिलासपुर जेल के डीएम रहे, वो परिचित रहे, तो उनके माध्यम से हम लोग बिलासपुर जेल में काम शुरू किए और उसमें हम लोगों ने पहला काम ये किया कि जेल के जो अधिकारी थे उनके साथ हम लोगों ने एक बैठक की और उनकी सहमति स्वीकृति के साथ जेल में कार्यक्रम शुरू हुआ और बिलासपुर जेल में करीब दो वर्षों तक काम चला। तो हमसे कहा गया कि आप लोग किन लोगों के साथ काम करना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा जो सबसे आपके दुर्दांत कैदी हैं पहले आप उन्हें दे दीजिए। तो तैंतीस कैदियों को चुना गया और उनमें से हर एक कैदी के ऊपर एक या दो मर्डर का आरोप था। उनके साथ हम लोगों ने पहला वर्कशॉप किया और उन, वो लोग फिर उनमें जिस तरह का परिवर्तन हुआ तो लोग आगे वर्कशॉप में भी आते रहे और उनके माध्यम से फिर जेल के हर कैदी के साथ काम हो पाया। तो ऐसे हम लोग हर महीने दो महीने पे उनके साथ इस तरह के शिविर करते रहे, सामने समक्ष बैठकर एक दूसरे के साथ शिविर करते रहे और उसमें कुछ परिवर्तन बहुत ही ज़्यादा हुए कुछ कैदियों में। मतलब एक उदाहरण मैं दूं तो उसमें करण दास जी थे, अब वो नहीं रहे, उनको 20 साल की उम्र कैद की सजा मिली थी, परंतु उनके आचरण में परिवर्तन को देखते हुए उनकी सजा कम करके 11 या 12 साल कर दी गई। और जब वो वहां से निकले जेल से तो वापस गांव गए अपने, और गांव में उन्होंने नियम बनाया कि हम लोग एक एक घर पे बैठ के इन्हीं मुद्दों पे बात करेंगे। तो हर हफ्ते कम से कम एक मीटिंग जरूर होगी और मीटिंग में इन मुद्दों पे बात होगी और हर बार घर बदल कर हम लोग अलग अलग घरों में करेंगे। परंतु जेल के जो भी उनका जिस तरह का जीना रहा जेल में, भोजन वगैरह को लेकर जो कठिनाई रही, उसके कारण उनका शरीर जल्दी समाप्त हो गया। इससे पहले वो कानपुर हम लोग से मिलने भी आए और जब वो कानपुर आए तो हम लोग उनके साथ रिकॉर्डिंग की, उनका क्या एक्सपीरियंस रहा इन सबको लेकर। राजुल भैया के पास पूरी रिकॉर्डिंग भी है, कभी आप लोग उसको सुन सकते हैं। तो एक महत्वपूर्ण बात उसमें दिखाई दिया कि जेल में रहने वाले जो कैदी हैं वो हमारी तरह मनुष्य हैं, उनकी भी सहज स्वीकृति वही है जैसी हमारी है। बस यही है कि किसी पॉइंट पर उनका आवेश बढ़ गया। देखिए हम भी आवेशित हो जाते हैं, हमारा आवेश भी बढ़ जाता है, उनकी एक सीमा से अधिक बढ़ गया तो कोई है ना अपराध में चले गए और अपराध कर दिया। परंतु जब उनका सही की ओर ध्यान जाता है तो उतनी ही निष्ठा से अपने ऊपर काम भी करते हैं। ये भी बात हुई करण दास जी के रहते हुए वहाँ पे जेल में कि इनको बिलासपुर जेल से निकाल कर अलग अलग जेलों में डाला जाए ताकि अन्य जेल के कैदियों में भी ऐसे ही परिवर्तन हो। एक उसमें कैदी था शंकर सिंह। शंकर सिंह मतलब जेल में जब एक साल कार्यक्रम चल चुका था तो वहाँ के डीएम ने आ, जेल के लिए काम शुरू किया, जेल के लिए एक बैठक रखी पूरे जेल के लिए, और उसमें यह हुआ कि सभी लोग अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो शंकर सिंह आए और इन्होंने कहा कि मैं पहले बहुत ही <laughs> इनके साथ लोगों के साथ दुर्व्यवहार करता था, मारता पीटता था, लड़ाई झगड़े करता था, परंतु आज के दिन मैं कह सकता हूँ कि मेरा जेल के हर कैदी के साथ संबंध ठीक है। जब शंकर सिंह ने ऐसा कहा तो सभी साथियों, सभी कैदियों ने हाथ उठाकर हाँ शंकर सिंह बिल्कुल ठीक कह रहा है, है ना, इसका संबंध हमारे साथ ठीक है।
तो जब अधिकारियों के बोलने की बारी आई तो अधिकारियों ने कहा कि जितने विश्वास के साथ शंकर सिंह ने ये बात कही, उतने विश्वास मैं नहीं कह सकता कि मेरे ऑफ़िस में हर एक के साथ मेरा संबंध ठीक है। इस तरह की संभावना तो है। तो अगर हम लोग विचार करेंगे तो समाज के जो भिन्न भिन्न सिस्टम्स हैं, उसमें भी हम कहाँ कैसे भागीदार हो सकते हैं, उसके लिए हम लोग योजनाएँ भी बना सकते हैं।
क्योंकि भैया ग्वालियर चंबल संभाग जो है एक अपराध के उसमें भी थोड़ा सा है तो उसमें क्या है कि जघन्य सनसनी अपराधों की पुनरावृत्ति न हो और एक ग्वालियर इनिशिएटिव भी ले सकता है।
जी। हम्म हम्म।
तो अगर आरएस के माध्यम से कोई एक रूपरेखा बने तो ज़रूर स्वागत रहेगा और प्रयास करने में पूरी योगदान भी रहेगा।
जी, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। आप लोग सोचें, अगर समय हो आरपी भैया तो एक या दो और शेयरिंग लें, अदरवाइज़ फिर हम लोग इस पे बात कर सकते हैं मूल्यांकन पे।
जी भैया, एक एक प्रश्न तो ले सकते हैं अभी।
तो अभी जिन्होंने हैंड रेज किया हो, कोई वैसे व्यक्ति
आशा आशा जी ने हैंड रेज किया, आशा आस्ती जी जी, आशा जी।
जी, आशा जी।
संतोष सराया जी भी हैं। राकेश वर्मा जी राकेश वर्मा जी आपके पास भी माइक है, तो आप अगर कुछ कहना चाहते हैं तो कह सकते हैं।
हाँ <clears throat> हाँ जी सर।
तो जी नमस्ते भैया।
हाँ मैं मैं दमोह से बोल रहा हूँ एस के सरैया।
जी भैया जी।
देखिए आप लोगों ने जो कैदी की जेल की व्यवस्था पर जो आप लोगों ने काम किया वो तो बड़ा तारीफी काबिल है साहब। और ऐसा लगा कि जब जेल की कैदियों में आप लोग काम कर सकते हैं तो हम लोग समाज में रह के और जिस विद्यालय में काम करते हैं या फिर जिस परिवेश में रहते हैं वहाँ पे रह के भी हम काम कर सकते हैं। और वो शंकर सिंह की जो बात है कि हर किसी के साथ वो उनका अच्छा व्यवहार है या सभी से वो खुश तरीके से रहते हैं, तो ऐसा आत्मविश्वास हम लोग भी अपने आप में पैदा कर सकें कि हर जगह हम सभी लोगों को संतुष्ट कर सकें। तो ये तो प्रेरणादायी बात लगी है मुझे और मैं इस दिशा में मैं क्रियाशील रहूँगा। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, जिस जिस प्रकार से आप लोगों ने समझाया तो ऐसा लगा कि विद्यार्थी बन के सुनने में मज़ा ही कुछ और है।